Hello, myself is Satyanarayan, team math CLC. So हम लोग जो है 2016 टू 2020 JEE Advanced problems vector 3D का करने वाले हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन हमारे पास ये दिया हुआ है, the image of the point 317 with respect to the plane is point P. So सबसे पहले हमें पॉइंट पी ही फाइंड करना है। तो हम लोग क्या करें कि 3, 1, 7 जो पॉइंट दिया हुआ है इसका इमेज इस प्लेन में फाइंड कर लेते हैं। यहाँ पॉइंट P है, इस P को हमें फाइंड करना है, जबकि ये प्लेन की इक्वेशन क्या दिया हुआ है, x minus y plus z this is equal to 3। So point P के लिए इमेज का फॉर्मूला लगा देते हैं, P point find करना है, इमेज का फॉर्मूला लगा देते हैं x minus x one by a y minus y one by b z minus z one by c is equal to minus two times of, ये पॉइंट रख देते हैं इसमें, तो ये कितना हो जाएगा थ्री माइनस वन और plus seven minus three whole divided by a square plus b square, a square plus b square plus c square. ये फॉर्मूला लगा देते हैं। यहां से एक्स वाई जेड की जो वैल्यू आएगी वो हमारा पॉइंट पी हो जाएगा, जो इमेज का कोऑर्डिनेट हो जाएगा। तो यहां से हम देखते हैं, सबसे पहले हम इसी को कैलकुलेट करते हैं। ये कैलकुलेट करने के बाद माइनस टू, यहाँ ये थ्री और माइनस थ्री कैंसिल हो गया, ये आ गया सिक्स डिवाइडेड बाई थ्री, तो ये माइनस फोर आ गया, ये माइनस फोर आ गया हमारे पास। अब हम इसको इसके साथ इक्वेट करते हैं तो हमें x मिल जाएगा। x की वैल्यू क्या मिलेगी, minus four minus three minus one मिलेगा। इसको इसके साथ इक्वेट करें तो क्या मिलेगा, y की वैल्यू। Y की वैल्यू क्या मिल रही है, फोर और वन इधर जाके फाइव मिल जाएगा। इसको अगर हम लोग इसके साथ इक्वेट करते हैं तो z मिल जाएगा। तो z हमारे पास क्या आ रहा है, माइनस फोर, z हमारे पास थ्री आ रहा है।
Z minus seven equal to minus four, so z equal to three. तो ये पॉइंट P मिल गया हमें। ये पॉइंट P का coordinate minus one comma five और थ्री है। ये पॉइंट P हमारे पास आ गया। अब इस पॉइंट P से एक प्लेन की इक्वेशन निकालनी है जो इस लाइन को कंटेन कर रही है। तो हम लोग अगले पेज पे चलते हैं। तो ये पेज पे चलते हैं और यहाँ पे देखते हैं, हमें एक इक्वेशन फाइंड करनी थी, प्लेन की इक्वेशन फाइंड करनी थी जो इस पॉइंट P से पास हो रहा है। अब हमने P निकाल लिया था। P क्या निकाला है हम लोग यहाँ देख सकते हैं। P हमारे पास क्या आया था, minus one, minus one, five और थ्री, ये हमारे पास आया था, ये पॉइंट P का कोऑर्डिनेट। और एक लाइन जो दिया हुआ है x by one, y by two, z by one, ये प्लेन हमें, ये प्लेन चाहिए, ये प्लेन की इक्वेशन चाहिए जिसमें ये पॉइंट है। तो हम लोग एक वेरिएबल पॉइंट ले लेते हैं। तो हमें प्लेन की इक्वेशन के लिए हम एक वेरिएबल पॉइंट एक्स वाई लेते हैं और तीन वेक्टर बनाते हैं। तीन वेक्टर का कोफिशिएंट एक देखिए, ये पॉइंट जीरो जीरो से पास हो रहा है, लाइन जीरो जीरो जीरो। तो हम लोग एक तो क्या कहते हैं पी ओ, ये वेक्टर बना लेते हैं। ये पॉइंट पी है कहीं से यहां ज्वाइन, तो P O vector, P O vector और इस ओरिजिन को एक्स वाई जेड से ज्वाइन करते हैं। एक कोई पॉइंट यहां एक्स वाई जेड मूव कर रहा है जो ओरिजिन से एक्स वाई जेड, तो O P vector, P dash vector, इसको पी डैश पॉइंट मान लेते हैं, variable this vector and this vector one comma two comma, ये क्या होंगे, कोप्लेनर होंगे, ये कोप्लेनर होंगे। तो इनका बॉक्स हम जीरो कर देंगे। तो पहला वेक्टर क्या हो गया एक्स वाई जेड, दूसरा वेक्टर क्या हो गया माइनस वन फाइव थ्री, और तीसरा वेक्टर हमारे पास वन टू और यहां वन है, ये जीरो होगा। ये हमारा रिक्वायर्ड प्लेन होगा, यही हमारा प्लेन होगा। इस प्लेन की इक्वेशन को हम लोग बहुत इजीली फाइंड कर सकते हैं, जस्ट कैलकुलेशन है। तो x five into one five minus three into two six minus y, ये डिटरमिनेंट सॉल्व कर रहे हैं हम, ये छोड़ दिया, ये छोड़ दिया, माइनस वन और minus three plus z times of ये छोड़ दिया, तो माइनस टू और माइनस फाइव, ये हम कैलकुलेट करते हैं। ये कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आंसर आ जाएगा x minus four y plus seven z equal to zero. इसको कैलकुलेट करते हैं, माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो इसके बाद हमारे पास ये आंसर आ जाएगा जो ऑप्शन सी में दिया हुआ है। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर हो गया। सो, हम लोग क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है। क्वेश्चन नंबर टू में दिया हुआ है consider a pyramid O P Q R O P Q R S, एक पिरामिड है located in the first octant, X Y Z are the greater than zero with O as the origin, O P and O R. Point S is directly above the midpoint T of the diagonal OQ such that TS is 3, then इनमें से हमें ऑप्शंस को ढूंढना है। तो ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा ऑप्शन इस तरीके से दिया हुआ है। तो हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अगले पेज पे चलते हैं। तो ये क्वेश्चन क्या है कि इसमें दिया हुआ है कंसीडर ए पिरामिड। तो एक पिरामिड है जिसका, तो सबसे पहले कोऑर्डिनेट एक्सिसेस ही बना लेते हैं। ये कोऑर्डिनेट एक्सिसेस है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। जेड एक्सिस है, इसके अलोंग यहां ओरिजिन है और पिरामिड बनाया गया जिसका बेस स्क्वायर है। तो O P Q O P Q R Q R, this is the pyramid base, base of the pyramid. और यहां से ये डायगोनल लिया और यहां पे जो मिड पॉइंट है कि कहा जा रहा है consider a pyramid located in the first octant with O as the origin, OP and OR. OP and OR are the along x axis and y axis. OP along x axis है, तो इसको हम लोग P मान लेते हैं। तो एक मिनट थोड़ा सा फिर से डायग्राम बनाते हैं। तो इसको हम P मान लेते हैं, इसको R मान लेते हैं। तो ये हमारा OP है, OP along the x axis and OR along the y axis. Base OPQR of the pyramid is a square और इसका थ्री लेंथ दिया हुआ है, ये भी थ्री है, ये भी थ्री है, ये भी थ्री है, ये भी थ्री है, थ्री लेंथ दिया हुआ है।
Point S is directly above the mid point T of the diagonal. तो ये मिड पॉइंट OQ का जो डायगोनल है वो यहां T का मिड पॉइंट ये है, इसके एकदम ऊपर जो है ये कह रहे हैं कि ये पॉइंट हमारा T S exist कर रहा है, ये S है ये यहां एग्जिस्ट कर रहा है, और इस तरीके से यहां ये पिरामिड बन जाएगा, ये पिरामिड बन जाएगा। तो इस पिरामिड में हम लोग ये सारी चीजें कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हम लोग ये देखते हैं कि ये क्या है, ये वन कॉमा वन कॉमा जीरो है, ये पॉइंट P क्या है, वन कॉमा जीरो कॉमा जीरो होगा। R क्या होगा, R होगा जीरो कॉमा वन कॉमा जीरो, और T obviously T हमारे पास क्या पॉइंट आ जाएगा, ये ओरिजिन और Q का मिड पॉइंट है तो one by two comma one by two comma zero हो गया, ये हमारे पास T mid point हो गया। अब इन्होंने एक चीज और बताया है, जो टी एस है उसकी भी लेंथ थ्री है। इसका मतलब क्या है कि अगर हम T point को देखते हैं, T point से हमें थ्री यूनिट ऊपर जाना है तो हमें S मिल जाएगा। तो ये S point हमें मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा, ये पॉइंट हो जाएगा one by two comma one by two comma three. ये हमें सारा कुछ मिल गया। अब क्वेश्चन में जो दिया हुआ है वो हम लोग फाइंड करते हैं। कह रहे हैं O Q and O S के बीच में पाई बाई थ्री एंगल है, तो अगर हम O Q vector find करते हैं, O Q vector find करते हैं तो ओ क्यू वेक्टर हमारे पास कितना आ रहा है, O Q vector, O Q vector दिख रहा है, ये क्या है, आई प्लस जे, ये ओ क्यू वेक्टर है। और ओ एस वेक्टर अगर हम लोग देखते हैं, ओ एस वेक्टर, तो ओ एस वेक्टर क्या होगा हमारे पास, एस में से ओ हटा दिया तो ये आ गया हमारे पास one by two iota plus one by two J plus three K, ये हमारे पास ये वेक्टर आ गया। अब इनके बीच में अगर एंगल हम मान लेते हैं, इस वेक्टर और इस वेक्टर के बीच में एंगल मान लेते हैं, तो ऑप्शन ए को चेक करने जा रहे हैं। तो कॉस ऑफ थीटा हमारे पास क्या हो जाएगा, दिस डॉट दिस, इन दोनों का डॉट लिया, one by two plus one by two, और के है नहीं इसलिए जीरो हो जाएगा ये, डिवाइडेड बाई दोनों का मैग्नीट्यूड, पहले का इधर का मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड ये हो गया, और इसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, under root of one by four plus one by four और प्लस नाइन, जो कैलकुलेट करने पे ये one by under root two यहां पे है, ये हम देख रहे हैं कि ये वन बाई टू हो गया, nine plus half under root nineteen by four हो गया। तो ये जो कैलकुलेट करने पे ये पाई बाई थ्री नहीं आ रहा है, this is not equal to, this does not implies that theta is equal to pi by three.
तो इसलिए ए ऑप्शन हमारा सही नहीं है। Let us move to the next option, that is B option. B option क्या है? The equation of the plane containing O S Q is, O S Q, O हमारे पास ओरिजिन है जीरो जीरो जीरो, क्यू हमारे पास आ चुका है one comma one comma zero, O Q S, S हमारे पास क्या है one by two comma one by two comma three. ये हमारे पास तीन वेक्टर हैं। तो हम लोग यहां से हम देखते हैं कि प्लेन, इनको कंटेन करने वाला प्लेन, तो यहां कोई ओरिजिन ले ले अगर हम क्यू एस और यहां एक वेरिएबल पॉइंट पी ले लेते हैं जो एक्स वाई जेड होगा, तो ये तीनों वेक्टर कोप्लेनर होंगे। तो इन तीनों वेक्टर को कोप्लेनर कर देते हैं तो हमारे पास आ जाएगा क्या, बी ऑप्शन का आंसर आ जाएगा। तो प्लेन, रिक्वायर्ड प्लेन क्या हो जाएगा, required plane is what, O P vector. O P vector क्या होगा, X Y Z. O Q vector क्या होगा, O, O P vector, O S vector. O S vector क्या होगा, one by two, one by two, three. और ओ क्यू वेक्टर क्या होगा, one comma one comma zero. ये क्या होना चाहिए, कोप्लेनर होने चाहिए तीनों वेक्टर। तो इनका बॉक्स हम लोगों ने जीरो कर दिया, तो ये प्लेन हम लोग निकाल सकते हैं। एक्स ये हट गया, ये हट गया, this into this zero minus three minus Y, ये और ये हटा के तो ये भी आ गया जीरो माइनस थ्री और plus Z times of one by two minus one by two, ये जीरो आ गया। तो यहां से हमें क्लियरली दिख रहा है कि ये क्या है, माइनस थ्री एक्स और plus three Y is equal to zero, और यहां माइनस थ्री से डिवाइड करें तो ये x minus y equal to zero. ये प्लेन की इक्वेशन बी ऑप्शन में दिया हुआ है, इसका मतलब हमारा बी ऑप्शन सही हो गया। सो, हम लोगों ने यहाँ कुछ चीजें देख लिया है कि ये हमारे पास डायग्राम था इस तरीके से, यहाँ पे हमने ये सारी चीजें किया। तो यहाँ नोट करने वाले बात क्या है कि हम लोगों को ये सारी चीजें दिया हुआ। अब हम लोग अगला ऑप्शन भी देख सकते हैं कि कह रहे हैं the length of perpendicular from the P on the plane containing O S Q is three by root two. तो सी ऑप्शन को भी हम लोग यहाँ चेक कर सकते हैं। तो सी ऑप्शन को अगर हम चेक कर रहे हैं तो ओरिजिन से length of perpendicular from the P, sorry P, P point, length of perpendicular from the point P. अब पी हमारे पास क्या था, P हमारे पास क्या है ये हम देखते हैं कि यहां पे ये दिया हुआ है P। P से इन्होंने कहा है कि OSQ को कंटेन करने वाली प्लेन पे परपेंडिकुलर की लेंथ थ्री बाई रूट टू है। तो हम लोग इस प्लेन पे, इस प्लेन पे इससे परपेंडिकुलर ड्रॉप करके देखते हैं क्या थ्री बाई रूट टू आ रहा है, तो रख देते हैं। तो ये one by under root of A square plus B square, A square plus B square, one square plus one one square. The length of perpendicular from the point P to the plane containing, containing this is three by root two. So ये थ्री बाई रूट टू नहीं आ रहा है। प्लेन हम लोगों ने फाइंड कर लिया। यहाँ P की, P का कोऑर्डिनेट हमारे पास थ्री कॉमा, एक मिनट यहाँ हमने गलती कर दिया है, यहाँ थ्री कॉमा, यहाँ थ्री है, थ्री कॉमा जीरो, सो तो थ्री बाई रूट टू हो जाएगा, तो थ्री बाई रूट टू आ गया। तो यहाँ ध्यान देने वाली बात है, मैंने थोड़ा सा गलत लिख दिया है, तो यहाँ ये थ्री थ्री सारे थ्री थ्री लेंथ है, तो ये थ्री बाई रूट टू, ये हमारा आंसर सी ऑप्शन आ गया। ठीक है, तो ठीक है, ये सी ऑप्शन आ गया। अब हम लोग चलते हैं डी ऑप्शन पे। तो डी ऑप्शन में क्या दिया हुआ है ये हम लोग देखते हैं। तो डी ऑप्शन में क्या दिया हुआ, the perpendicular distance from the origin to the straight line containing R S is this one. The perpendicular distance from the origin to the line containing R S. तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, आर एस की इक्वेशन फाइंड करनी पड़ेगी, आर एस की इक्वेशन फाइंड करनी पड़ेगी। तो आर एस हमारे पास आर और एस पॉइंट पहले से ही पता थे, तो आर एस वेक्टर हमने जो निकाला है वो कितना आ गया, three by two minus three by two comma three, ये आर एस वेक्टर आ गया। और आर एस वेक्टर आ गया मतलब एक लाइन और ओरिजिन, ओरिजिन कहीं यहां है, आर एस वेक्टर मान लेते हैं ये आर है ये एस है, आर एस वेक्टर ये पता चल गया। इस आर एस वेक्टर से परपेंडिकुलर आर एस वेक्टर वाली लाइन के परपेंडिकुलर की लेंथ ओरिजिन से फाइंड करनी है, तो इसको मान लेते हैं ये पॉइंट एम है। तो आर एस लाइन की इक्वेशन, ये लाइन की इक्वेशन हम लोग फाइंड कर सकते हैं। तो लाइन की इक्वेशन के लिए क्या करेंगे कि लाइन की इक्वेशन हम लोग देखते हैं, कि ये लाइन की इक्वेशन हमारे पास क्या हो जाएगी, equation of R S, R S की इक्वेशन, आर और एस दिया हुआ है, आर और एस की हेल्प से हम लाइन की इक्वेशन लिख सकते हैं, x by one, y minus three by minus one और जेड बाई टू। इसको लैम्डा मान लें तो यहां से एक्स वाई जेड की वैल्यू, एक्स आ गया हमारे पास लैम्डा, वाई आ गया थ्री माइनस लैम्डा और जेड आ गया हमारे पास टू लैम्डा। ये हमारा पॉइंट एम हो जाएगा किसी एक लैम्डा के लिए। अब हम देखते हैं R S vector, R S vector और ये ओ एम वेक्टर, इनके बीच में एंगल 90 डिग्री बनेगा। तो हम ये दोनों वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो कर देंगे, तो O M dot R S इसको हमने जीरो कर दिया, यहां से हमें लैम्डा मिल गया और वो लैम्डा यहां से हमारे पास वन बाई टू आ गया, जिसको हम यहां पे रख देंगे तो हमारे पास ये एम पॉइंट आ गया। एम पॉइंट क्या आ जाएगा, ये वन बाई टू रख दोगे, वन बाई टू और three minus one by two, five by two और यहां टू लैम्डा, ये वन आ गया। अब हम ओ एम वेक्टर फाइंड करके उसका मॉड निकाल लेते हैं। तो this is the required length, जो आपका डी ऑप्शन था, डी ऑप्शन था। तो ओ एम के बीच में डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देते हैं, तो under root of one by four हो गया प्लस पच्चीस divided by four plus one, ये कैलकुलेट करते हैं अंडर रूट फिफ्टीन बाई टू आ रहा है। तो हमारे पास जो इस ऑप्शन के क्वेश्चन में दिया हुआ है अंडर रूट फिफ्टीन बाई टू, ये यहां से आ रहा है, तो अंडर रूट फिफ्टीन बाई टू यहां ये आ रहा है। तो ये हमारा आंसर है ऑप्शन डी, इसका मतलब करेक्ट है। सो ये क्वेश्चन नंबर टू डिस्कस किया गया, ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे। So let us move to the question number three. देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया हुआ है u is a unit vector and omega is a vector. Again this is also a vector given that these exist a vector, there exists a vector v in the R cube such that u cross v equal to 1 and w dot u cross v equal to 1. Which of the following statement is the correct options? जो चार ऑप्शंस में दिया हुआ है। तो let us move to the answer part of this question.
हम लोग इसके आंसर्स को डिस्कस करते हैं। तो यहां सबसे पहले तो हमें ये डिस्कस करना है कि ये जो दिया हुआ है ऑप्शन, तो हमारे पास u का मॉड और v का mod sine theta, sine theta ये वन दिया हुआ है। इसका मतलब क्या है, u का मॉड वन दिया है क्योंकि यूनिट वेक्टर दिया हुआ है, तो हमारे पास v का मॉड इंटू साइन थीटा ये वन हो गया। इसका मतलब क्या है, u और v इस तरीके से है, ये u है और ये v है, तो ऑब्वियस सी बात है ये u cross v होगा, ये u cross v होगा। अब w एक वेक्टर, इनके बीच में एंगल हमने थीटा लिया है, ये एक रिलेशन आ गया, इसको इक्वेशन नंबर वन बोल देते हैं। अब दूसरे रिलेशन पे चलते हैं हम लोग, कह रहे हैं ओमेगा एक वेक्टर है जो इस तरीके से u cross v के साथ भी वन हो रहा है। इसका मतलब अगर हम ओमेगा कोई एक वेक्टर ले लेते हैं, मान लेते हैं ये वेक्टर हमारा ओमेगा है, तो इनके बीच में एंगल अगर मान लेते हैं हम थीटा, यहां यहां फाई ले लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, इस और इस वेक्टर और इस वेक्टर के बीच में फाई एंगल है, तो mod of omega, mod of u, mod of v और यहां साइन थीटा कॉस फाई, ये आ गया वन। ये दोनों यूनिट वेक्टर हैं तो इनके लेंथ की वैल्यू वन रख देते हैं, तो हमारे पास ये इक्वेशन बन जाएगा v का this sine of theta और कॉस ऑफ फाई, ये वन आ गया। लेकिन हम देखते हैं कि यहां से v mod v sine theta is also one, यहां पुट कर दे अगर, तो यहां से हमारे पास कॉस फाई, यहां से कॉस फाई वन आ गया, मतलब फाई हमारे पास क्या आ गया, ये फाई आ गया zero degree. This means that कि ये वेक्टर और ये वेक्टर, ये इनके बीच में कुछ एंगल नहीं बन रहा है, जीरो बन रहा है, इसका मतलब ये दोनों पैरेलल वेक्टर हैं। तो ये पैरेलल इसके पैरेलल वेक्टर होगा, तो इसका मतलब u और v के परपेंडिकुलर होगा। तो इसका मतलब क्या है कि जो हमारा ओमेगा है is perpendicular to u and v, u और v के परपेंडिकुलर होगा। अब यहां से एक चीज समझ में आ रहा है, अगर u और v के परपेंडिकुलर होगा तो थीटा कुछ भी हो, इस v की बहुत सारी पोजीशन बन सकती है, इनफाइनाइट पोजीशन बन सकती है, जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है। क्वेश्चन में दिया हुआ है देयर एग्जिस्ट, बी ऑप्शन में there exist infinite positions of v, तो v की इनफाइनाइट चॉइस हम बना सकते हैं, v की इनफाइनाइट चॉइस बना सकते हैं यहां से। ये क्लियर है, क्यों? क्योंकि थीटा एंगल कुछ भी हो, लेकिन हम v को डिफरेंट तरीके से मोड़ के हम U cross V के परपेंडिकुलर, u और v के प्लेन में बहुत तरीके से मूव करा के हम v की डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस बना सकते हैं। तो इसका मतलब this means that v has in infinite positions, v has infinite positions, positions in plane containing, containing u and v। U और v के प्लेन में v की डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस बना सकते हैं। तो इसका मतलब हमारे पास जो बी ऑप्शन था वो करेक्ट ऑप्शन आ गया। अब देखिए, अब आगे क्या दिया हुआ है, आगे दिया हुआ है कह रहे हैं u lies in X Y plane। तो if u lies in, suppose हम लोग सी ऑप्शन को चेक करने जा रहे हैं, बी ऑप्शन तो हो गया, सी ऑप्शन चेक करें, तो अगर u x y plane में लाई कर रहा है तो u क्या हो जाएगा, u one i plus u two j, इसमें k का कोफिशिएंट नहीं होगा। तो कह रहे हैं कि तो अब देखिए u, क्योंकि हमें पता है u जो है हमारे पास w के परपेंडिकुलर है, तो u is perpendicular to w। यहां से हमें क्या मिल जाएगा, u डॉट w, ये जीरो मिल जाएगा, और ये दे देगा हमें u1 plus u2 equal to zero. और यहां से हम देखते हैं कि u1 का मॉड और u2 का मॉड सेम हो जाएगा, क्योंकि u2 को उधर ले जाके मॉड लिया तो u1 का मॉड इक्वल टू u2 का मॉड, जो कि ऑप्शन सी में दिया हुआ है, इसका मतलब सी ऑप्शन भी करेक्ट है। साथ में इन्होंने कहा है u lies in the z x z plane, then two u one का mod equal to u u three का मॉड। तो डी ऑप्शन को भी चेक करते हैं हम लोग। डी ऑप्शन में लेट u जो कि एक्स जेड प्लेन में होगा, तो u one i plus k u three होगा, और ये अगेन w के साथ इसका डॉट प्रोडक्ट जीरो कर देंगे। तो w हमारे पास पहले से ही दिया हुआ है, w क्या दिया हुआ है, one one two, one one two के साथ, तो ये क्या दिया हुआ है, वन वन टू, इसके साथ इसका डॉट अगर हम जीरो करें तो u1 plus two u two equal to zero आ गया। यहां से हम लोग देखते हैं u1 का mod equal to two times of u2 का मॉड, सॉरी u3 का मॉड, ये थ्री है, u3 का मॉड, जो कि हमारे पास नहीं दिया हुआ है। सो you three का मॉड हमारे पास, अगर हम लोग इसको डॉट प्रोडक्ट को लेते हैं तो u1 का मॉड इक्वल टू 2 u3 का मॉड होता है, इसका मतलब ये सही नहीं है। तो हमारे पास यहां दो ऑप्शन आ गया, B and C options are correct, ये ऑप्शन सही नहीं आ रहा है, तो B option and C option are correct, ये दो ऑप्शंस आ गए हमारे पास जो कि करेक्ट ऑप्शंस हैं। सो इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4। सो क्वेश्चन नंबर 4 को देखिए, क्वेश्चन नंबर 4 क्या कर रहा है, the equation of the plane passing through 1 1 1 and perpendicular to the plane this and this. तो यहां पे देखिए, ये हम लोग देखते हैं कि इन दोनों के परपेंडिकुलर प्लेन चाहिए। इसका मतलब क्या है कि ये कुछ ऐसा सिचुएशन बनेगा। ये देखिए, ये आपकी एक प्लेन है, दूसरी प्लेन ये है, और तीसरी प्लेन हमें जो चाहिए वो कुछ ऐसा मान लेते हैं, ये प्लेन चाहिए। अब इन्होंने कहा है ये प्लेन हम मान लेते हैं, दिया हुआ है two x plus y minus two z equal to five, और ये प्लेन मान लेते हैं हमारे पास क्या दिया हुआ है, तो three x minus six y minus two z equal to seven दिया हुआ है। Equation of the plane passing through one comma one comma one और वन कॉमा वन ये इस प्लेन में लाई कर रहा है। इस पॉइंट से पास होने वाली प्लेन की इक्वेशन चाहिए जो इन दोनों के परपेंडिकुलर है। यहां के बीच में 90 डिग्री बन रहा है, ये एंगल 90 डिग्री बन रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है जो इस प्लेन का नॉर्मल होगा वो एन वन इधर आएगा और इसका नॉर्मल इधर आएगा, ये दोनों जो है इस प्लेन के पैरेलल होंगे। इसका मतलब क्या है, N one vector the normal of this one, N two vector the normal of the second plane, and एक पॉइंट P दिया हुआ इसमें, तो एक वेरिएबल पॉइंट अगर हम लोग मान लेते हैं एक्स वाई जेड इस प्लेन में लाई कर रहा है, तो एक वेक्टर इस प्लेन में ऑलरेडी हम बना सकते हैं, वो क्या हो जाएगा x minus one, y minus one और z minus one, ये तीनों क्या होंगे, कोप्लेनर। तो ये तीनों कोप्लेनर होंगे, तो हम इनसे बने हुए डिटरमिनेंट की वैल्यू जीरो कर देंगे। तो पहला क्या हो जाएगा, x minus one, y minus one, z minus one. दूसरा एन वन क्या है, इसका normal three minus six minus two, three minus six minus two, और इसका नॉर्मल क्या हो जाएगा, टू वन और माइनस टू, इसको हम जीरो कर देंगे। यहीं से हमें कैलकुलेट करने पे हमारा required answer solve We get the answer. इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा, x minus वन। अब देखिए इस डिटरमिनेंट को सॉल्व कर रहे हैं तो ये हो जाएगा ट्वेल्व माइनस प्लस टू हो जाएगा, माइनस वाई माइनस वन, ये छोड़ दिया, ये छोड़ दिया, ये माइनस सिक्स और ये प्लस फोर हो जाएगा, और प्लस जेड माइनस वन क्या हो जाएगा, ये और ये छोड़ दिया तो ये थ्री और minus six minus two plus twelve हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करने पे हमारे पास ये आंसर आ रहा है fourteen x plus y plus fifteen z, fifteen z this is equal to thirty one. ये हमारा आंसर है जो ऑप्शन ए है। यहां A is correct, option A हमारे पास करेक्ट आ गया। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर था ये, ये क्वेश्चन नंबर फोर था। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पे मूव करेंगे। Let us move to the question number five. So question number five क्या है? O be the origin, P Q R be an arbitrary triangle, the S is a point such that, ये रिलेशन दिया हुआ है, ध्यान देना है। यहां पहले दिया हुआ है O P dot O Q, यहां ये क्यू होना चाहिए, plus O R dot O S, O S equal to O R O P plus O Q O S, ये सब दिया हुआ है। O Q O R O P और ओ एस। यहां देखिए, यहां अगर हम इन दोनों को देखते हैं ध्यान से, इन दोनों पे ही ध्यान से देखते हैं, तो यहां पे ओपी है और यहां पे भी ओपी है, तो ओपी वाले टर्म को एक साथ ले आते हैं और ओएस वाले टर्म को एक साथ। पहले हम इन दोनों को इक्वेट कर रहे हैं, इन दोनों को इक्वेट कर रहे हैं। तो यहां से हम देखते हैं कि ओपी एक तरफ आके कॉमन आ गया, तो OQ आ गया माइनस OR, ये आ गया, दिस इज इक्वल टू, अब इसको उस साइड में ले आके OS common ले लिया हमने, तो OS common लेने के बाद हमारे पास क्या आ गया, डॉट प्रोडक्ट में ऑर्डर चेंज हो जाता है, तो OQ माइनस OR आ गया यहां से भी, O Q minus O R आ गया। यहां से हम लोग ध्यान से देखते हैं, ध्यान देना है, यहां डॉट प्रोडक्ट था, यहां डॉट प्रोडक्ट था। अब ये देखिए ओपी, अब ये क्या है, ये हमारा वेक्टर क्या है, आर पॉइंट क्यू की तरफ जा रहे हैं आर से, final position minus initial position, ये आर क्यू वेक्टर है। और यहां भी ओ एस, ये क्या है, आर क्यू वेक्टर है। अब हम इसको एक साइड में ले आते हैं और आर क्यू वेक्टर को कॉमन ले लेते हैं। तो यहां से जब ले आएंगे तो ये ओपी माइनस ओ एस बन जाएगा और dot product with R Q, ये जीरो आ गया। लेकिन ये वेक्टर क्या है, final point minus initial point, तो एस पी वेक्टर है ये, S P vector dot R Q vector, ये आ गया जीरो, ये आ गया जीरो। अब हम लोग अगर ट्रायंगल को बनाते हैं तो ट्रायंगल हमारा पी क्यू आर है, ये देखिए पी क्यू आर ट्रायंगल है, पी क्यू आर, और एस एक ऐसा पॉइंट है जिसमें दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो आ रहा है। तो अगर हम लोग देखते हैं तो यहां एस पी वेक्टर, ये वेक्टर ये आगे भी जा रहा है, यहां आगे जा रहा है एसपी वेक्टर और R Q vector, P Q R है ये, ये हमारा आर पॉइंट था, ये आर पॉइंट था। तो हम देखते हैं कि आर क्यू वेक्टर, ये पी एस वेक्टर था जो इस तरीके से जा रहा था आगे, और ये आर क्यू वेक्टर है, इनके बीच में एंगल 90 डिग्री होना चाहिए क्योंकि इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो आ रहा है। जब हमने ये दो कंसीडर किया, ये दो कंसीडर किया तो हमारे पास ये आ गया। अब हम बाकी दो कंसीडर करें, सिमिलरली, सिमिलरली अगर हम मान लेते हैं इसको इसके साथ कंसीडर करें तो यहां पे क्या आ जाएगा, यहां पे इसी तरीके से हम लोग देखते हैं कि दो चीजें आ जाएंगी, क्यू एस डॉट आर पी, ये जीरो आ जाएगा, एंड बाकी तीसरे को कंसीडर करने से क्या आ जाएगा, इसका मतलब यहां भी 90 डिग्री बन रहा है और यहां भी 90 डिग्री बन रहा है। तो हम देखते हैं कि यहां पे एक रिलेशन और आ रहा है, एस आर dot PQ vector, this also zero. इसका मतलब यहां भी 90 डिग्री बन रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है वर्टेक्स से साइड पे परपेंडिकुलर है S, point of S is the point of intersection of the perpendicular from the vertex to the sides, so this is orthocentre. तो ये क्या हो गया, ऑर्थोसेंटर। तो S is orthocentre, ये हमारा आंसर है। तो यहां पे जो चार ऑप्शन दिया हुआ है ऑर्थोसेंटर, ये ऑप्शन सही है। So this is the question number 5 जो कि डिस्कस किया गया। Now will we move the question number 6। Let us move to the question number 6। Question number 6, ये एक पैराग्राफ है। तो ये पैराग्राफ है, इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं यहां क्या दिया हुआ है। कह रहे हैं O be the origin, O X, O Y, O Z be the three unit vectors in the direction of the side Q R, R P and P Q respectively of a triangle. तो हम लोग देखते हैं कि एक ट्रायंगल के डायरेक्शन में हमारा ये दिया हुआ है, ठीक है। तो O be the origin, O X be the unit vectors in the direction of, तो हम लोगों के पास अल्टीमेटली पहले ट्रायंगल बना लेते हैं। पी क्यू आर ट्रायंगल है हमारे पास, पी क्यू आर, ये पी क्यू आर ट्रायंगल है। पी क्यू आर ट्रायंगल में हमें दिया हुआ है कि जो क्यू आर के अलोंग है, ये क्यू आर के अलोंग ओ एक्स एक यूनिट वेक्टर है, ओ एक्स यूनिट वेक्टर है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, Q R vector divided by Q R mod, ये हमारा ओ एक्स हो जाएगा। और दूसरा है आरपी, आरपी, ये आरपी वेक्टर है जो कि क्या हो जाएगा, O Y divided by O Y, एक मिनट, ये आरपी ओ वाई वेक्टर क्या हो जाएगा, RP vector divided by RP vector का मॉड, ये हमारा ओ वाई वेक्टर हो जाएगा। सिमिलरली यहां से तीसरा वेक्टर भी दिया हुआ है पी क्यू वेक्टर, तो यहां पी क्यू वेक्टर है, तो P Q vector divided by P Q vector का मॉड, ये हमारा है ओ जेड के अलोंग, ये यूनिट VECTOR है, ये दिया हुआ है। अब इन्होंने कहा है कि ये फाइंड करिए। जो अगर हम पहला क्वेश्चन फाइंड करते हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर, ये एक पैराग्राफ का क्वेश्चन है जो कि पहला ही क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन है हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन। तो सिक्स्थ क्वेश्चन है, सिक्स्थ क्वेश्चन में हम लोग इसको फाइंड करते हैं। तो यहां से दिख रहा है कि ओ आर और ओ एक्स और ओ वाई का क्रॉस लेना है। तो यहां से दिख रहा है कि अगर हम लोग ये देखते हैं तो O, O X cross O Y, इसका मॉड अगर ले तो क्योंकि ये यूनिट VECTOR हैं, इनके बीच में ओ एक्स का मॉड और ओ वाई का मॉड ये वन हो जाएंगे, इनके बीच में एंगल क्या है ये हम लोग देखते हैं। तो ओ एक्स हमारा इस तरीके से यहां जा रहा था, इस तरीके से, और ओ वाई हमारा इस तरीके से जा रहा है, तो ये, ये आर है, तो ये जो हमारा एंगल हो जाएगा वो पाई माइनस are हो जाएगा, तो पाई माइनस are हो जाएगा। तो यहां sine of pi minus R, इन दोनों के बीच में angle sine pi minus, uh, pi minus R है, तो ये दोनों यूनिट VECTOR हैं, तो इनकी लेंथ तो वन हो जाएगी, one into one into sine pi minus theta, sine theta ही होता है, ये साइन are हो गया। बट हमें एक और रिलेशन पता है कि we have, we have P angle plus Q angle plus R angle, this is equal to pi. So हम यहां आर की जगह अगर रख दें तो ये क्या हो जाएगा, pi minus P plus Q हो जाएगा यही वैल्यू, और साइन पाई माइनस थीटा फिर से क्या हो जाएगा, साइन थीटा, तो ये sine of P plus Q आ गया, ये sine of P plus Q आ गया जो कि यहां सी ऑप्शन में दिया हुआ है। इसका मतलब ये सी ऑप्शन हमारा गिवन है जो कि आंसर है। सो इस तरीके से ये क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स था, ये अपन ने सॉल्व किया। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। Let us move to the question number seven. Question number seven क्या है ये पहले देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में ये दिया हुआ है कि इसकी मिनिमम वैल्यू चाहिए हमें। आपको याद होगा कि इफ एक ट्रायंगल में we know that We know that in a triangle PQR cos P plus cos Q plus cos of R, इसकी मैक्सिमम वैल्यू 3/2 होता है। This has maximum value 3/2. We know that this relation will be in a triangle, in a triangle PQR, where PQR are the angles of the triangle. तो हमें पता है कि किसी एक ट्रायंगल में cos P plus cos Q plus cos R must be less than or equal to 3/2, और ये भी तब होता है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू तब अचीव होती है जब PQR are equal, means equilateral triangle. Equilateral triangle के केस में ये रिजल्ट यूज होता है। इसी रिजल्ट को हम यहां यूज कर सकते हैं। तो ये रिजल्ट में हम देखते हैं कि we have, इसको अगर हम मान लेते हैं x, तो ये क्या दिया हुआ है, cos P plus Q plus cos of Q plus R plus cos of R plus P, this is, लेकिन P plus Q क्या है, पाई माइनस R, तो यही क्या हो जाएगा, cos of pi minus R, ये क्या हो जाएगा, cos of pi minus P, ये क्या हो जाएगा, cos of pi minus Q। Cos pi minus theta minus cos theta होता है, तो यहां माइनस कॉमन आ जाएगा और ये हो जाएगा cos R और ये हो जाएगा cos P और ये हो जाएगा cos Q। अब देखिए हमें पता है कि ये वैल्यू है, इसकी वैल्यू 3/2 से छोटी है, तो अगर हम माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दें, तो इसी में हम माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दें तो यही रिलेशन हमारे पास क्या बन जाएगा, minus cos P plus cos Q plus cos R must be less than or equal to minus three by two, ये sorry greater than or equal to, यहां क्या हो जाएगा, greater than or equal to, inequality का साइन चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोगों ने देखा कि ये जो वैल्यू है माइनस वन से यहां पे मल्टीप्लाई करने पे ये माइनस थ्री बाई टू से greater or equal to zero हो गया, तो यही हमें निकालना था। तो ये हमारे पास ये माइनस थ्री बाई टू से greater or equal to zero हो गया, मतलब x must be greater than or equal to minus three by two से ग्रेटर। सो x minimum हमें मिल गया, जो इस एक्सप्रेशन की minimum value minus three by two है, जो हमारा डी ऑप्शन में दिया हुआ है, इसलिए डी ऑप्शन ये यहां करेक्ट हो गया। ओके, सो ये आपको समझ में आया होगा। Let us move to the next question.
तो अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे चल रहे हैं। यहाँ अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है एमसीक्यू टाइप। तो यहाँ दिया हुआ है क्या, P1 एक प्लेन दिया हुआ है और P2 एक अनदर प्लेन दिया हुआ है, be the two plane, then which of the following statements are the correct options. So इसमें हम लोगों को अल्टीमेटली सारे ऑप्शंस को चेक करना है। <clears throat> तो पहला ऑप्शंस क्या है, the line of intersection of P1 and P2 has the direction ratio ये। तो ये क्या डायरेक्शन रेशियो हमें चेक करना है। अगले पेज पे चलते हैं हम लोग और इसको चेक करते हैं। तो हम लोग ये देखते हैं कि यहाँ दिया हुआ है क्या कि द P1 और P2, P1 plane क्या दिया हुआ है, P1 दिया हुआ है 2x plus y minus z is equal to 3, और P2 क्या दिया हुआ है, ऑप्शन ए चेक करने जा रहे हैं। P2 दिया हुआ है x plus 2y plus z, this is equal to 2। P1 और P2 करें कि the line of intersection of P1 and P2 has the direction ratio, so direction ratio N1 cross N2 हो जाएगा। ये लाइन का डायरेक्शन रेशियो हो जाएगा। लाइन के नॉर्मल्स दिए हुए हैं आई जे के, यहाँ 2 1 माइनस 1 और यहाँ 1 2 और ये 1। इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमें लाइन का डायरेक्शन रेशियो मिल जाएगा। तो निकाल लेते हैं। तो ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा आई, ये 1 माइनस माइनस 2 प्लस 2 हो जाएगा, माइनस जे, हम लोग देख रहे हैं 2 माइनस माइनस 1 प्लस 1 हो जाएगा, और प्लस के, ये और ये, तो यहां 0 आ जाएगा। तो हम देख रहे हैं 3 टाइम्स ऑफ आई माइनस जे, ये डायरेक्शन रेशियो आ रहा है। क्या ये क्वेश्चन में दिया हुआ, the line of intersection of P1 and P2 has the direction ratio 1 2 minus 1, so A is not the correct option because direction ratio is this one. ठीक है, ओके। दूसरे में क्या दिया हुआ है, the line this is perpendicular to the line of intersection of P1 and P2। तो क्या लाइन, बी ऑप्शन चेक करते हैं। तो बी ऑप्शन क्या है, करें कि द लाइन, लाइन क्या दिया हुआ है three x minus four by nine, और दूसरे में हम माइनस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दें, यही क्या हो जाएगा three y minus one divided by nine, और लास्ट में दिया हुआ है यहां माइनस आ जाएगा जेड बाई थ्री। क्लियरली दिख रहा है इसका डायरेक्शन रेशियो डी आर ये क्या है, इसका डायरेक्शन रेशियो दिख रहा है। अगर हम लोग इस लाइन को कैलकुलेट करें तो थ्री से पूरे इक्वेशन में, हम पूरे इक्वेशन में थ्री से थ्री कॉमन ले लेते हैं। तो थ्री कॉमन लेने के बाद यहां ये लाइन क्या बन जाएगा, x minus four by three by यहां थ्री बन जाएगा। यहां क्या हो जाएगा, यहां y minus one by three by minus three हो जाएगा और यहां z by three है ही है। तो इस तरीके से हम देखते हैं इसका जो dr होगा, dr होगा वो थ्री माइनस थ्री और थ्री है। क्या ये और ये परपेंडिकुलर है? तो अगर इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो आ जाएगा तो परपेंडिकुलर हो जाएंगे। तो हम देखते हैं कि इनका अगर हम डॉट प्रोडक्ट ले रहे हैं तो थ्री इंटू थ्री और यहां minus three into minus three और k है नहीं इसलिए वो जीरो हो जाएगा, is not equal to zero. क्यों? क्योंकि ये प्लस हो जाएगा, ये nine plus nine is not equal to zero. So इसका मतलब ये ऑप्शन भी हमारे पास रॉन्ग आ गया। तो ये हम लोगों ने देखा कि इस तरीके से ये हमारे पास रॉन्ग ऑप्शन आ गया। अब सी ऑप्शन करें acute angle between P1 and P2। तो P1 और P2 के बीच में एक्यूट एंगल बहुत आसान है, हम लोग निकाल सकते हैं। एक्यूट एंगल मान लेते हैं थीटा है तो कॉस थीटा, इनके normals n1 dot n2 divided by n1 magnitude और n2 magnitude, ये रख देते हैं यहां। तो n1 और n2 का डॉट ले लेते हैं तो कितना हो जाएगा, टू प्लस टू और minus one divided by n one का magnitude under root six, N two का मैग्नीट्यूड अंडर रूट सिक्स। ये कैलकुलेट करने के बाद क्या आ रहा है, three by six which is one by two, so theta is sixty degree. तो ये ऑप्शन हमारे पास सही आ गया, option C is the correct option. Now move to the option D. Option D पे मूव करते करें, P3 is the plane passing through the point four two minus two and perpendicular to the line of intersection. आप तो एक प्लेन फाइंड करना है P3 जो एक पॉइंट से पास हो रहा है। एक पॉइंट दिया हुआ है फोर कॉमा टू और माइनस टू से पास हो रहा है एक प्लेन, और जो line of perpendicular to the line of intersection of P1 and P2, P1 और P2 line of intersection के परपेंडिकुलर है। इसका मतलब लाइन हमारी ये है जिसका डायरेक्शन रेशियो हम देख चुके हैं थ्री आई माइनस जे है, तो ये डी आर हो जाएगा और इस पॉइंट से पास होगा। तो प्लेन की इक्वेशन हमारे पास क्या बन जाएगी, वो हम लोग बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। तो प्लेन की इक्वेशन क्या हो जाएगी, ये डी आर हमें पता है, डी आर हम लोग यहाँ देख सकते हैं, थ्री से डिवाइड कर दें तो वन कॉमा माइनस वन हो गया ये, और पॉइंट हमारे पास फोर टू माइनस टू है, तो a into x minus x one, b into b हमारे पास माइनस वन है, into y minus y one, और सी है नहीं तो ये zero into z minus zero, ये हमारी प्लेन की इक्वेशन हो जाएगी, जो कि क्या हो जाएगी x माइनस फोर और minus y plus two equal to zero. तो यहां से x minus Y और उधर जाके ये टू हो जाएगा। ये प्लेन की इक्वेशन है। P3 is the plane containing the point this four two minus two and perpendicular to line of intersection of P1 and P2. P1 और P2 के जो लाइन ऑफ इंटरसेक्शन के परपेंडिकुलर है, तो ये हमारी लाइन है जो इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो यहाँ 90 डिग्री बन रहा है, तो ये लाइन है। तो ये जो प्लेन है वो हमने यहाँ फाइंड कर लिया। कह रहे हैं इस प्लेन पे the distance of two one one from the plane P3, ये हमारी P3 हो गई, ये P3 plane हो गई, इसकी डिस्टेंस चाहिए हमें, कहां से टू कॉमा, तो इसकी डिस्टेंस चाहिए। तो यहां हम लोग देख रहे हैं कि ये हमारा प्लेन है जो इस तरीके से है, और इसकी two comma one comma one से डिस्टेंस चाहिए, तो इसको ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए। ये ए बी डिस्टेंस हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये ए बी डिस्टेंस क्या होगा, ये इसमें रख दो, तो two one minus two mod divided by under root a square plus b square, one square plus one square. ये हम देख लें, यहाँ पे हमारे पास वन बाई रूट टू आ गया, तो ये वन बाई रूट टू आ गया। टू कॉमा वन कॉमा, तो एक बार हम लोग प्लेन चेक करना है, यहाँ वन बाई रूट टू आ रहा है, तो टू बाई यहाँ पे टू बाई रूट थ्री आ रहा है। तो पी थ्री की इक्वेशन को चेक करना पड़ेगा। पी थ्री की इक्वेशन हम लोग देखते हैं, तो पी थ्री की इक्वेशन यहाँ से थोड़ी सी गलती हो गई, यहाँ जेड, जेड है ये, तो ये जेड है, ये प्लस जेड आ रहा है, ये पी थ्री की इक्वेशन आ रही है। तो इस, इस पॉइंट से पी थ्री की इक्वेशन ये आ रही है, थोड़ा सा यहाँ पे कुछ गलती हो गई है, तो वहां चेक कर लेंगे। तो हम लोग एक बार इसको अगले पेज पे कर लेते हैं, फिर से कर लेते हैं। चलिए, तो हम लोग पी थ्री की इक्वेशन, पी थ्री की इक्वेशन क्या हो जाएगी, अब एक प्लेन चाहिए हमें जो P1 और P2 के नॉर्मल के इक्वेशन, इसको अलग तरीके से भी फाइंड किया जा सकता है। यहाँ point four comma two comma minus two है, तो एक पॉइंट हम लोग एक्स वाई ले लेते हैं, एक वेक्टर यहां से हो गया एक्स वाई जेड, और इनके नॉर्मल्स नॉर्मल्स N1 और N2, ये P1 का नॉर्मल हो जाएगा और ये P2 का नॉर्मल हो जाएगा। तो इनको हम लोग अगर देखें तो इससे प्लेन की इक्वेशन x माइनस फोर, ये वेक्टर ये वेक्टर तीनों वेक्टर को कोप्लेनर कर दें, y माइनस टू और z प्लस टू, और यहां से पहला नॉर्मल कितना आ गया two comma one comma minus one है और one comma two comma one है, इक्वल टू जीरो। इसको सॉल्व करने से ही ये इक्वेशन आ रही है x minus y plus z equal to zero. और इस प्लेन पे इन्होंने कहा है कि जो डिस्टेंस फाइंड करनी है वो फाइंड करनी है हमें टू कॉमा वन कॉमा वन से, टू कॉमा वन कॉमा वन से हमें डिस्टेंस फाइंड करनी है। तो two comma one comma one से इसकी डिस्टेंस फाइंड करनी है, two comma one comma one से इसकी डिस्टेंस फाइंड करना है। ये प्लेन हमारे पास आ गया है, तो इसकी डिस्टेंस, डिस्टेंस हमारे पास क्या आ जाएगा ये देख लेते हैं। डिस्टेंस ये पॉइंट रख देंगे इसमें, तो two minus one plus one का mod divided by under root A square plus B square plus C square, one square plus one square plus one square, ये आ जाएगा हमारे पास टू बाई रूट थ्री। सो ये हमारा डी ऑप्शन था, वहां कैलकुलेशन हल्की सी मिस्टेक हो गई। तो यहाँ पे हमें देखना क्या है कि हम लोग इस पॉइंट से पास होने वाले प्लेन है, तो एक वेरिएबल पॉइंट पी ले लेते हैं जो एक्स वाई जेड है, और दोनों P1 और P2 के जो नॉर्मल्स हैं वो P1 और P2 के जो नॉर्मल्स हैं और ये वेक्टर, ये तीनों कोप्लेनर होंगे, तो इनसे पास होने वाली प्लेन का बॉक्स, इसमें जो बॉक्स होगा वो जीरो होगा, या इनसे डिटर्मिनेंट फॉर्म करके जीरो कर देते हैं तो हमें प्लेन मिल जाता है। और ये प्लेन पे टू कॉमा वन वन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालते हैं, वो टू बाई रूट थ्री आ गया। ये हमारा आंसर है। तो ये क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट हमने डिस्कस किया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलेंगे। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, एक बार हम लोग इस चीज को पढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, let us move to the question number nine. Question number nine में क्या दिया हुआ है, A B are the two unit vectors such that A dot B is zero for some x y and C is this one. If C mod is 2 and the vector C is inclined at the same angle alpha with, with A and B, then the value of 8 cos square alpha, ये हमें फाइंड करना है। तो यहां से एक चीज ध्यान से अगर देखा जाए तो अगर C का A के साथ डॉट ले ले, C डॉट A ले ले, A के साथ डॉट ले ले, तो क्या आ जाएगा, X A mod square, A dot B दूसरे में आ जाएगा, Y A डॉट B आ जाएगा, और तीसरे में आ जाएगा A dot A cross B। आपको पता है A डॉट बी जीरो दिया हुआ है, ये जीरो हो गया, ये भी जीरो हो जाएगा क्योंकि दो वेक्टर इक्वल है ए ए, तो इनका बॉक्स जीरो, बॉक्स है ये, बॉक्स जीरो हो जाएगा ये। तो यहां से हम देखते हैं कि क्या हो जाएगा, इनके बीच में एंगल दिया हुआ है, करें सी का ए और बी दोनों के साथ एंगल अल्फा है, इसलिए हम यहां से देखते हैं क्या, सी का मैग्नीट्यूड ए का magnitude cos of alpha is equal to x into A का मैग्नीट्यूड, ए आपको पता है एक यूनिट वेक्टर है इसलिए वन हो जाएगा। तो यहां से एक्स मिल गया हमारे पास two cos of alpha. Similarly यही देख रहे हैं y भी हो जाएगा, अगर b के साथ हम इसी में डॉट ले लेते हैं, take dot with b, this also two cos alpha, ये हमारे पास x और y मिल गया। तो अब हम देखते हैं जो हमारा c vector हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, two cos alpha into A, two cos beta into B plus A cross B, ये हमारे पास C आ गया। अब अगर हम C के मॉड को स्क्वायर कर दें तो हमारे पास क्या मिलेगा, तो C के मॉड का स्क्वायर कर दें तो ए स्क्वायर इसका स्क्वायर हो जाएगा four cos square alpha mod A square, जो कि आपको पता है यूनिट वेक्टर है तो वन हो जाएगा। B square four cos square alpha mod B square plus C square A cross B के मॉड का square plus two A B, A B A dot B zero हो जाएगा, B C this dot this दो वेक्टर सेम हो जाएंगे, ये भी डॉट जीरो हो जाएगा, और ए सी ये दोनों ए का ए क्रॉस बी के साथ डॉट फिर से जीरो हो जाएगा, तो ये सब जीरो हो गया। यहां हम लोग देखते हैं ये जीरो हो गया। तो ये आपको पता है सी का मॉड दिया हुआ है हमारे पास, सी का मॉड कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है टू, तो ये कितना हो जाएगा four, four plus four eight cot cot square alpha cos square alpha हो जाएगा, प्लस ये वैल्यू क्या होती है, ये होती है mod A square mod B square minus A dot B का होल स्क्वायर, लेकिन ए डॉट बी क्या है, जीरो दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा four equal to eight cos square alpha plus ये दोनों वन वन है और ये जीरो है, तो यहां से हम एट कॉस स्क्वायर अल्फा इसकी वैल्यू देख रहे हैं, वन इधर जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, फोर माइनस वन ये आ जाएगा थ्री, तो हमारे पास इसका आंसर कितना आ जाएगा थ्री। तो ये क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर जो कि हमने फाइंड किया एट कॉस स्क्वायर अल्फा की वैल्यू थ्री आ रही है, ये अपना क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। Now move to the next question, question number ten.
तो क्वेश्चन नंबर 10 पे हम लोग मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है? 10 देखिए, consider the cube in the first octant with OP, OQ and OR of length 1 unit along X, Y, Z axis respectively. O is the origin and S is a point 1 by 2 comma 1 by 2 comma 1 by 2. Be the center of the cube and T be the vertex of the cube opposite to the origin such that S lies on the diagonal OT. और ये सारे वेक्टर्स दिए हुए हैं कि ये वेक्टर लेके ये वैल्यू फाइंड करो। तो हम लोग डायग्राम बना के सॉल्व करते हैं। तो हम लोग ये देखते हैं कि सबसे पहले एक क्यूब बना लिया जाए। ये एक क्यूब है और ये हम यहाँ एक्स एक्सिस ले ले रहे हैं, ये वाई एक्सिस ले रहे हैं और इसको जेड एक्सिस ले ले रहे हैं। ये हमने, और यहाँ ओरिजिन ले लेते हैं। अब गिवन क्या है? Consider the cube in the first octant OP, OP यहां P ले लिया, OP, OQ and OP, OQ and OR, OR, R यहां ले लिया। ये एक्स वाई जेड के अलोंग लिया गया है। O origin दिया हुआ है, S is lies on the OT, OT ये T ले लिया, सॉरी ये T नहीं है, ये T, T be the vertex of the cube opposite to the origin such that S lies on the diagonal OT. S, एक minute, consider the cube in the first octant with OP, OQ and OR of length 1 unit along X, Y, Z axis where O is the origin and S be the center of the cube and OT is the vertex of the cube opposite to the origin such that S lies on OT. इसका मतलब T हमें यहां लेना है, तो ये T दिया हुआ है, तो इस तरीके से ये हमें टी नहीं लेना है, तो यहां से जो किया यहां एस लिया है, एस इसका मिड पॉइंट, ये ऑब्वियस सी बात है वन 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 हो जाएगा। इस तरीके से ये वन कॉमा जीरो कॉमा जीरो हो जाएगा और ये जीरो कॉमा जीरो कॉमा वन हो जाएगा। टी हमारे पास ये है ही है। अब हमें जो जो VECTOR फाइंड करना है वो हम लोग फाइंड कर लेते हैं। तो ये कह रहे हैं कि पी VECTOR फाइंड करना है, पी VECTOR एसपी है, एसपी VECTOR है। अब P minus S, P minus S P vector, तो ये हो जाएगा पी। तो हम लोग देखते हैं कि ये क्या हो जाएगा, final point minus initial point, तो ये PV of P minus PV of S हो जाएगा। तो P का हम पोजीशन देख रहे हैं, P का पोजीशन क्या है, वन कॉमा जीरो कॉमा जीरो में से S सब्ट्रैक्ट किया, S क्या है ये दिया हुआ है, ये one by two, one by two, one by two है, तो ये one by two, one by two और वन बाई टू है। अब अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं, one minus one by two, यहाँ वन बाई टू आ जाएगा, बाकी में माइनस वन बाई टू और माइनस वन बाई टू हो जाएगा। तो ये हमारे पास जो P VECTOR है ये मिल गया, P VECTOR मिल गया। सिमिलरली हम लोग आगे सारे VECTOR फाइंड कर सकते हैं। P VECTOR के बाद हमारे पास जो Q VECTOR है, Q VECTOR क्या है, एस क्यू, तो S से Q की तरफ, तो position of Q minus position of S। तो यहां हम लोग इसको निकाल लेते हैं। Q, Q क्या है, Q हम लोग देखते हैं zero comma zero comma zero comma one है, माइनस S क्या है, S है one by two, one by two, one by two. तो इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो यहां आ जाएगा माइनस वन बाई टू पहला, दूसरा भी माइनस वन बाई टू आ गया, और तीसरा वन माइनस वन बाई टू हो जाएगा, जो कि वन बाई टू हो जाएगा। ये हमारा क्यू VECTOR हो गया। और आर VECTOR निकालते हैं। आर VECTOR क्या है, आर VECTOR है एस आर VECTOR, जो कि आर माइनस एस VECTOR हो जाएगा। तो R minus S vector, R क्या है ये हम लोग देखते हैं, आर पॉइंट यहां है, ये जीरो कॉमा जीरो कॉमा वन है, ये हमारा आर VECTOR है। तो हम देखते हैं कि जीरो कॉमा, एक मिनट, यहां थोड़ी सी गलती हो गई, क्यू में हमें यहां वन लेना है, यहां जीरो लेना है, तो थोड़ी सी गलती हो गई। तो क्यू में हम लोगों को यहां वन लेना है, यहां जीरो लेना है। तो अब हम लोग इसके हिसाब से कैलकुलेट करते हैं, तो यहां तो सही है, तो one minus one by two यहाँ प्लस वन बाई टू हो जाएगा, और जीरो माइनस वन यहाँ माइनस हो जाएगा। तो ये हम लोगों को Q minus S निकाला हमने, S माइनस आर निकालते हैं। तो S क्या है, R क्या है हमारे पास, zero zero one minus S निकालते हैं, S क्या है one by two, one by two, one by two, और इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो कैलकुलेट करने पे ये देखते हैं कि बड़े आराम से क्या मिल रहा है, ये zero minus one by two minus one by two मिल रहा है, और zero minus one by two यहाँ भी माइनस वन बाई टू मिल रहा है, और one minus one by two one by two मिल रहा है। तो हमारे पास जो वेक्टर्स आ गए हैं वो हम लोग कैलकुलेट करते हैं, तो ये मिल रहा है। अब एक वेक्टर और कैलकुलेट करना था हमें टी एस, जो टी वेक्टर है। तो टी वेक्टर क्या है, एस टी, एस टी का मतलब टी माइनस एस, और टी हमारे पास क्या आया है, टी आया है one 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 minus S क्या आया है, एस है one by two, one by two, one by two. तो दिख रहा है कि ये one by two, one by two, one by two आ गया। तो अब अपने पास पी क्यू क्रॉस, अगर हम पी क्यू का क्रॉस ले लें तो ये क्या आ रहा है। अब देखिए पी और क्यू, पी ये हमारे पास है, क्यू हमारे पास ये है, तो पी क्यू का क्रॉस ले ले तो इसमें सब में से वन बाई टू, इस कॉलम में से वन बाई टू कॉमन आ रहा है, यहां आई जे के तो रहेगा ही, one by two, one by two, one by four बाहर आ जाएगा, और यहां क्या आ जाएगा one minus one minus one, और वहां क्या आ जाएगा माइनस वन वन और माइनस वन। तो इसका क्रॉस ले लेते हैं। <clears throat> ये जो वैल्यू आई वो क्या आई हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। तो वन बाई फोर ये और ये हट गया, minus one I times of minus one minus one one हो जाएगा, और यहां प्लस वन हो जाएगा, माइनस जे माइनस वन और ये माइनस वन हो जाएगा, और प्लस के ये वन माइनस माइनस वन तो ये जीरो हो जाएगा। तो हमारे पास यहां पे क्या आ गया वन बाई फोर और आ जाएगा ये टू टाइम्स ऑफ आई, और ये भी हो जाएगा टू, तो माइनस माइनस प्लस भी हो जाएगा, तो ये जे हो जाएगा। फाइनली ये क्या आया I plus J by two आ गया। अगर कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं है तो ये आ गया आपका पी क्यू। सिमिलरली हम लोग क्यू आ, ये आर और एस, आर और टी फाइंड करेंगे और ये वेक्टर निकल जाएगा हमारे पास, क्या निकल जाएगा ये भी हम लोग निकाल लेते हैं। तो आई जे के, तो आर क्या है हमारे पास, आर दिख रहा है कि ये है, तो ये हो जाएगा कितना वन बाई फोर फिर से आ जाएगा यहां, तो minus one minus one माइनस वन और वन, और टी क्या है, टी भी हम लोग यहां निकाल चुके हैं वन वन वन। ये कैलकुलेट कर लेते हैं तो वन बाई फोर, देखिए I times of minus one minus one और minus J times of minus one minus one और plus K times of minus one और minus one minus one plus one हो जाएगा। तो यहां भी ये हो गया जीरो। तो ये आ गया अपना क्या कि माइनस ऑफ आई और plus of J divided by two आ गया। अब इन दोनों के क्रॉस का मॉड निकालना है, जो हम लोग निकाल सकते हैं बड़े आसानी से। तो अब क्या करेंगे, इनका P Q cross R cross T find करेंगे और इसका मॉड ले लेंगे। तो ये निकाल सकते हैं हम लोग, देखते हैं कि one by two one by two ये तो आ गया कॉमन, और यहां आई जे के और इन दोनों का क्या है वन वन, और इसका कितना है माइनस वन और वन, और ये यहां तो जीरो जीरो है। तो हम देखते हैं कि ये के के अलोंग एक्सपेंड हो जाएगा, ये हट गया, ये हट गया, तो k times of one minus minus one plus one हो जाएगा और डिवाइडेड बाई फोर है। ये आ गया हमारे पास के, ये बाई टू भी हो गया तो के बाई टू आ गया, के बाई टू आ गया, इसका मॉड लेने पे वन बाई टू आ गया और ये पॉइंट फाइव, यही हमारा आंसर है। तो ये इस तरीके से ये हम वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं P cross Q cross R cross T का मॉड, ये हमारे पास पॉइंट फाइव आ गया, जो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या कहा जा रहा है ये हम लोग सबसे पहले पढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में दिया हुआ है L one L two are the two lines, L one and L two are the two lines, L three is a line which is perpendicular to the L one and L two and cuts both of them, then which of the following options describes L three. तो हम लोग अगले पेज पे चलते हैं।
तो यहाँ पे क्या सिचुएशन है कि यहाँ पे दो लाइन ऐसी दी हुई है, एक लाइन ये L1 है, ये L1 है और ये L2 है, और इसको एक लाइन L3 cut कर रही है। मान लेते हैं A B पे कट कर रही है। तो ये A और B हम फाइंड कर सकते हैं। जो पहली लाइन L1 दिया हुआ है उसको अगर हम कार्टेशियन प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखें तो x minus one divided by minus one y करें L1 L2 are the two lines, L3 is a line which is perpendicular to the both. इसका मतलब यहां 90, यहां भी 90 बन रहा है, 90 बन रहा है, तो इसका डॉट प्रोडक्ट हमें जीरो कर देना है। तो L1 का और इसके साथ डॉट प्रोडक्ट लेके जीरो कर देना है, तो हमें A और B पॉइंट मिल जाएगा। तो पहले हम लोग L1 को लिख लेते हैं, तो y minus zero divided by two और z minus zero divided by again two. ये L1 लाइन है, इसको अगर हम लैम्डा वन मान लें तो यहां से हमें क्या मिल जाएगा, x equal to minus lambda one plus one, y क्या मिल जाएगा टू लैम्डा वन, z क्या मिल जाएगा टू लैम्डा वन। तो ये पॉइंट हमारा a का कोऑर्डिनेट हो गया, ये क्या हो गया, a का कोऑर्डिनेट हो गया। सिमिलरली हम b का कोऑर्डिनेट फाइंड कर सकते हैं लाइन टू लिख के। लाइन टू क्या है, लाइन टू हमारे पास क्या है कि x by two y by, यहां इन्होंने लैम्डा लिया है तो हम लैम्डा ले सकते हैं, यहां लैम्डा ही ले लो, लैम्डा वन लैम्डा टू की जगह हम लैम्डा ले लेते हैं, यहां म्यू लिया गया है तो ये भी लैम्डा ही है, ये भी लैम्डा ही है, ठीक है, और यहां म्यू लिया गया है। तो x by two y by minus one और z by two, ये दिया हुआ है म्यू। तो यहां से अगर हम देखते हैं तो b का कोऑर्डिनेट आ जाएगा। तो b का कोऑर्डिनेट हमारे पास क्या आ जाएगा, इसको इसके साथ इक्वेट करते हैं, टू म्यू और माइनस म्यू और टू म्यू। तो ये a है, ये b है। अब देखिए क्या है कि L1 का जो dr है ये a है, L1 का जो dr है L3 के dr के परपेंडिकुलर होगा। तो L1 and L2 are the two lines, L1 and L2 are the two lines, L3 is perpendicular to the both and cut both of them, ठीक है, both of them, then which of the following describes L3। तो हम लोग ये देखते हैं कि यहां पे जो L1 का dr है वो ये है और ये A पॉइंट हमने लिया है, और ये ए बी है। तो यहां से ए बी जो लाइन होगा, जो ए बी लाइन होगा वो करें कि इन दोनों के L1 और L2 के परपेंडिकुलर L3 है, तो L3 का जो डायरेक्शन रेशियो होगा वो इन दोनों के क्रॉस की वैल्यू होगी। तो dr of L3 is what, B1 cross B2। अब यहां पे हम लोगों को I J K दिया हुआ है, क्योंकि दोनों के परपेंडिकुलर हैं तो हम लोग यहां क्रॉस ले ले रहे हैं। तो ये कितना हो जाएगा टू माइनस वन टू, और ये कितना हो जाएगा माइनस वन टू और टू। इसको हम लोग कैलकुलेट करने, माइनस आई ये हट गया, ये हो जाएगा माइनस टू और minus four, minus J four और माइनस टू प्लस टू हो जाएगा यहां, प्लस के ये हो जाएगा फोर और माइनस वन। तो हम देखते हैं कि माइनस सिक्स आयोटा और यहां भी माइनस सिक्स आयोटा और यहां प्लस थ्री के है, जे, जे है ये। तो यहां से हम लोग देखते हैं कि ये इसका डायरेक्शन रेशियो है जो L3 का डायरेक्शन रेशियो है। अब देखिए अगर मैं ए बी निकालता हूं तो ए बी और डायरेक्शन रेशियो ये दोनों पैरेलल हैं, ये दोनों क्या है, पैरेलल हैं, पैरेलल हैं। तो ए बी अगर हम निकालते हैं तो ए और बी में से बी का पोजीशन माइनस ए का पोजीशन लगा देते हैं। तो बी का पोजीशन हमारे पास क्या है, टू म्यू माइनस ए का पोजीशन में यहां लैम्डा है, तो ये कितना हो जाएगा प्लस लैम्डा माइनस वन। और यहां से दूसरा, दूसरा पोजीशन क्या हो जाएगा माइनस म्यू और माइनस टू लैम्डा, और तीसरा पोजीशन क्या हो जाएगा two mu minus two lambda. ये हम देखते हैं कि इसका जो डीआर है और ये, ये दोनों पैरेलल होंगे। तो यहां से हम लोग देखते हैं कि two mu plus lambda minus one divided by, अब इसका जो डीआर है वो हमारे पास क्या आ चुका है, इसमें अगर हम थ्री से डिवाइड कर दें तो माइनस टू माइनस टू और ये वन आ गया, तो divided by minus two is equal to Minus mu minus two lambda divided by minus two is equal to कितना हो गया, two times of mu minus lambda divided by one. इनको सॉल्व करके हम म्यू और लैम्डा फाइंड कर सकते हैं। म्यू और लैम्डा इनको सॉल्व करके फाइंड कर सकते हैं। दो इक्वेशन बन जाएगा, एक बार इसको इसके साथ इक्वेट करें, एक बार इसको इसके साथ इक्वेट करें, तो म्यू और लैम्डा में दो इक्वेशन बन जाएगा और दोनों को सॉल्व करके म्यू और लैम्डा फाइंड कर सकते हैं। तो यहां से हम देखते हैं कि अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो एक इक्वेशन क्या बन रहा है, ये तो माइनस टू से टू कट जाएगा और यहां से ये आ जाएगा थ्री म्यू और plus three lambda equal to one आ जाएगा। एक इक्वेशन आ गया। और यहां से यहां अगर ध्यान देखें तो ये कितना हो जाएगा, minus mu minus two lambda और ये माइनस टू से मल्टीप्लाई होके कितना हो जाएगा, माइनस फोर म्यू और plus four lambda, plus four lambda. तो यहां से हम देखते हैं कि ये कितना बन गया, ये एक कट के यहां थ्री टाइम्स हो गया, यहां इसके साथ कैंसिल होके कितना हो जाएगा, minus six lambda is equal to minus three mu. तो ये माइनस थ्री और माइनस सिक्स में से माइनस थ्री से डिवाइड कर देंगे तो two lambda equal to mu बन गया, ये बन गया। अब यहां से म्यू की वैल्यू यहां रख दे तो ये कितना हो जाएगा, six plus three nine lambda equal to one. तो लैम्डा आ गया one by nine, one by nine. तो ये यहां पे रखने पे ये हमारे पास क्या बन जाएगा point, one minus one by nine, eight by nine. ये कितना हो जाएगा, टू बाई नाइन कुछ, ठीक है। म्यू की वैल्यू हमने two lambda, six plus three nine, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, ये भी टू बाई नाइन हो जाएगा। सिमिलरली ये हम लोग देखते हैं, यहां पे रख देते हैं म्यू की वैल्यू, तो म्यू की वैल्यू रखने के बाद mu equal to two lambda, mu equal to two lambda, तो यहां फोर आ जाएगा, फोर बाई नाइन हो जाएगा। और ये कितना हो जाएगा, माइनस म्यू, माइनस म्यू मतलब minus two by nine, minus two by nine हो जाएगा और ये भी हो जाएगा आपका फोर बाई नाइन। इस तरीके से हम देखते हैं ए और बी। अब ए और बी का मिड पॉइंट निकालें तो ये पॉइंट सी मिल जाएगा। अब इन सी पॉइंट से जो पास होने वाली लाइन है वो लाइन एल थ्री, कह रहे हैं कि which describes the L three. तो हम देखते हैं ए बी सी ऑप्शंस से, अगर ए और बी से और सी से ये लाइन लिखें तो हमारी लाइन आती है A B C option. So A B C options are correct, A B C options are correct. ये हम लोग चेक कर लेते हैं। ये चेक करके एबीसी ऑप्शंस करेक्ट हो जाएगा, जो कि एबीसी ऑप्शंस में दिया हुआ है। ठीक है, तो ये तीनों ऑप्शंस हमारे पास करेक्ट ऑप्शंस आ जाएंगे। तो ये आप यहाँ ए बी हमने फाइंड कर लिया, इनका मिड पॉइंट सी फाइंड करके हम ए बी सी से तीनों लाइन ए बी सी तीनों ऑप्शंस करेक्ट हो रहे हैं। तो हम लोग अगले पेज पे चलते हैं। अब अगले क्वेश्चन को करते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, क्वेश्चन नंबर 12 में दिया हुआ है तीन lines, L one, L two, L three are the three lines are given for which options, for which point Q on L two can we find, can find, can we find a point P on L one and a point R on L three so that P Q R are collinear. अब देखिए यहां तो दिया हुआ है, यहां करना क्या है, यहां ये करना है कि ये तीन लाइन दिया हुआ है, for which point P, uh, Q on L two, P on L one and R on L three. तो ये तीन लाइन दिए हुए हैं, ये कह रहे हैं ये एल वन है, ये एल टू है, ये एल थ्री है। अब इन्होंने एल टू पे कहा है पॉइंट क्यू लेना है, तो ये एल टू पे क्यू ले लिया और एल वन पे पी लेना है, तो ये पॉइंट पी ले लेते हैं, और एल थ्री पे क्या लेना है, आर लेना है, तो ये पॉइंट are लेना है। ये हमने पॉइंट ले लिया है, ठीक है। तो ये अगर हम लोग देखते हैं तो ये पी क्यू आर क्या है, पी क्यू आर को हम लोग लैम्डा, म्यू और वी के टर्म में लिख सकते हैं। लैम्डा, तो अगर हम लोग लिखते हैं तो ये जो पॉइंट हमारा पी आ जाएगा वो आ जाएगा जीरो कॉमा म्यू कॉमा वन, ये पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। सॉरी, ये पॉइंट क्यू है, ये पॉइंट क्यू है, ये क्यू है, ये क्यू आ गया। पहले से हम लोग देखता है, देखते हैं कि म्यू के टर्म में है, तो म्यू के टर्म में ये लाइन लिख दिया। और जो हमारा पी पॉइंट आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा लैम्डा कॉमा जीरो कॉमा जीरो, ये हमारा पी पॉइंट आ जाएगा, यहां से लिख दिया हमने। और आर पॉइंट यहां से लिख देंगे तो यहां से क्लियरली दिख ही रहा है कि ये पॉइंट हमारा वन कॉमा वन कॉमा बी है। ये तीनों point P Q R collinear हैं, तो इसका मतलब P Q vector, PQ vector is parallel to parallel to QR vector. ये दोनों वेक्टर पैरेलल हैं, यहां से हमारे पास एक रिलेशन आ जाएगा lambda by one minus lambda is equal to, ये दोनों वेक्टर के पैरेलल है अगर, तो इनके कोफिशिएंट के बीच रेशियो सेम कर देंगे, तो वहां से हमारे पास mu by one is equal to minus one by V आ जाएगा। तो यहां से क्लियरली दिख रहा है कि हमारे पास म्यू की जो वैल्यू आ रही है, ये माइनस माइनस प्लस कर देते हैं, तो म्यू की वैल्यू आ रही है lambda by one minus lambda. अब यहां बेसिकली ऑप्शन से ही हमें चेक करना है कि ये लैम्डा, अब इन्होंने कहा है क्या क्वेश्चन में, क्या कहा है, for which point Q on L2 can we find a point P on L1 and R on L3 so that PQR collinear। तो हमें जो ये फाइंड करना है, यहां Q की ही पोजीशन हमें फाइंड करना है। तो Q के लिए हम अब हम देखिए यहां पे जो Q दिया हुआ है वो हमारे ऑप्शंस में दिया हुआ है, तो ऑप्शंस में हम ऑप्शंस लेके चलते हैं। तो अगर हम मान लेते हैं कि हमारे पास ये दिया हुआ है, तो पहले ही ऑप्शंस को अगर हम देखते हैं, पहला ऑप्शन क्या दिया हुआ है, पहला ऑप्शन हमारे पास जो दिया हुआ है ए ऑप्शन, वो दिया हुआ है, उसमें आई का कोफिशिएंट जीरो नहीं है, तो ये जीरो कॉमा, पहले ऑप्शन ए को देखते हैं तो ये पॉइंट दिया हुआ है zero comma minus one by two comma one दिया हुआ है, ये दिया हुआ है। अब यहां से क्या ये लैम्डा की वैल्यू हो सकती है, तो ये म्यू की वैल्यू है हमारे पास, तो म्यू की वैल्यू हमारे पास, इसका मतलब lambda by one minus lambda, ये माइनस वन बाई टू के इक्वल होना चाहिए। अगर यहां से हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो हमें लैम्डा की एक रियल वैल्यू मिल रही है। ध्यान देना है कि लैम्डा हमारा क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए, not equal to zero and one, one पे अनडिफाइंड हो जाएगा, जीरो पे ये जीरो हो जाएगा। तो यहां से अगर हम देखते हैं तो इसके अलावा क्या कोई वैल्यू मिल रही है, तो देखते हैं तो ये टू लैम्डा और ये हो जाएगा माइनस वन और प्लस लैम्डा। तो यहां से हम देखते हैं एक लैम्डा कट गया, तो lambda equal to minus one आ रहा है, जो कि एक्सेप्टेबल है। इसका मतलब ऑप्शन ए सही है, ऑप्शन ए हमारे पास सही है। सिमिलरली हम देखते हैं कि ये ऑप्शन सही है, लेकिन ये दोनों ऑप्शंस नहीं सही हैं, क्योंकि यहां से हमें कोई रियल आंसर नहीं मिल रहा है लैम्डा की वैल्यू। लेकिन अगर हम डी ऑप्शंस को चेक करते हैं तो डी ऑप्शंस में हमारे पास ये पॉइंट क्या है, डी ऑप्शन में, डी ऑप्शन में ये पॉइंट है हमारे पास zero comma one by two comma one. अब इसमें हम देख रहे हैं कि म्यू की वैल्यू क्या है, म्यू की वैल्यू वन बाई टू है, जो कि लैम्डा के टर्म में क्या था, lambda by one minus lambda था। अब इसको अगर हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ये two minus two lambda equal to सॉरी ये नहीं होगा, यहां मल्टीप्लाई करें तो one minus lambda equal to two lambda आ गया। तो यहां से three lambda equal to one आ रहा है और लैम्डा की वैल्यू यहां से वन बाई थ्री आ रही है। ये हमारा एक्सेप्टेबल आंसर है क्योंकि ये एक रियल वैल्यू है जो जीरो और वन नहीं है। तो ये हमारे पास दो ऑप्शंस यहां से सही आ रहे हैं, ये दोनों के लिए म्यू की वैल्यू लेने पे ये सही आ रहा है। म्यू की वैल्यू बीच में लेने से वो म्यू के साथ लैम्डा को इक्वेट किया, लैम्डा की वैल्यू को, तो यहां से लैम्डा की रियल वैल्यू मिल रही है। इसका मतलब ये दोनों ऑप्शंस हमारे सही हैं। इस तरीके से A and D options are the correct options. So हम लोग आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, question number thirteen. Let us move to the question number thirteen. देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या कहा गया है, थ्री लाइंस आर गिवन, एक लाइन ये दिया हुआ है, एक लाइन ये दिया हुआ है, एक लाइन ये दिया हुआ है और एक लाइन ये दिया हुआ है। Three lines are given, let the lines cut the plane at, at the point A B C respectively, then the area of the triangle is delta, then six delta square क्या होगा। तो ये देखिए क्या है कि ये तीन लाइन है, तो ये लाइन जो है हम लोग देखते हैं कि क्या है कि जो हमारा प्लेन है, प्लेन, प्लेन क्या है, R dot I plus J plus K equal to one है। इस प्लेन में ये पहला वाला सेटिस्फाई कर देते हैं, satisfy R equal to lambda I. अगर ये रख दें इसमें लैम्डा आई तो ये क्या बन जाएगा, यहां से आर की लैम्डा आई वैल्यू रख दें तो ये I dot I lambda और आई का जे और के के साथ डॉट जीरो हो जाएगा, तो लैम्डा इक्वल टू वन आ गया, लैम्डा इक्वल टू वन आ गया। इसका मतलब जो हमारा पॉइंट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये पॉइंट क्या हो जाएगा, हम, हम लोग देखते हैं कि ये पॉइंट क्या था कि भाई ये पॉइंट था x by one is equal to y by y का कोफिशिएंट नहीं था, z का कोफिशिएंट भी नहीं था, तो इसका मतलब ये क्या था, ये वैल्यू लैम्डा थी, तो lambda one comma zero comma zero, तो हमारे पास ये जो पॉइंट आ गया प्लेन में, ये जो प्लेन था हमारा इसमें ये ए पॉइंट था, ये बी पॉइंट था, ये सी पॉइंट था, जिससे ट्रायंगल बन रहा है। तो ए का कोऑर्डिनेट हमारे पास आ गया क्या, one comma zero comma zero. Similarly हम लोग बी, अब इसी प्लेन में अगर हम ये ए फाइंड कर लिया, अब इसी प्लेन में हम लोग क्या करें, दूसरी लाइन को सेटिस्फाई करवा दें, तो दूसरी लाइन को सेटिस्फाई करवा दें तो आई का आई के साथ डॉट मतलब mu plus mu plus zero equal to one हो गया, तो यहां से म्यू मिल गया हमारे पास कितना, वन बाई टू। तो हमारे पास जो बी का कोऑर्डिनेट आ जाएगा, बी का कोऑर्डिनेट क्या आ जाएगा, बी का कोऑर्डिनेट सिमिलरली इसी तरीके से x by one, y by one is equal to z by zero, और यहां से ये था म्यू जो कि वन बाई टू था, तो एक्स वाई जेड की, एक्स वाई की वैल्यू यहां one by two comma one by two comma zero आ जाएगा। ये बी का कोऑर्डिनेट आ गया। यहां से हम देखते हैं बी का कोऑर्डिनेट, यहां से हमने निकाला था ए का कोऑर्डिनेट, और सिमिलरली हमें सी का कोऑर्डिनेट भी निकालना है। तो जब हम इसको इस प्लेन में रखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, तो one by three comma one by three comma one by three हो जाएगा। ये है। अब यहां से हम लोग दो वेक्टर बना लेते हैं, इसका एरिया फाइंड करना है डेल्टा, तो इसका वेक्टर बनाते हैं तो one by three minus one minus two by three हो जाएगा, और वन बाई थ्री माइनस वन ये हमने किया, one by three minus zero minus one by three, sorry one by three plus में, और one by three minus zero one by three ये भी हो गया। ये हमारा ए बी वेक्टर हो गया। ये क्या हो गया, ए बी वेक्टर। सिमिलरली हमें ए सॉरी ए सी वेक्टर है, ये ये ए सी वेक्टर है, ए बी वेक्टर यहां है। ए बी वेक्टर मतलब one by two minus one minus one by two, one by two minus zero one by two, zero minus zero zero, these are the two vector. तो ये हम लोगों ने देखा कि ये हमारे पास वेक्टर आ गया। हम लोग यहां से एरिया फाइंड कर लेते हैं, तो हम लोग यहां से एरिया, यहां से एरिया फाइंड कर लेते हैं। तो हमारे पास ये पॉइंट्स, तो एरिया डेल्टा की वैल्यू क्या हो जाएगी, half A B cross A C, और इस पे मॉड भी ले लेंगे फाइनली, तो वन बाई टू मॉड ले लेंगे फाइनली हम लोग। तो ये आई जे के है, और यहाँ ए बी, ए बी हमारे पास क्या था, ए बी है minus one by two, one by two और जीरो, और ए सी है minus two by three, one by three, one by three. यहां से देखते हैं वन बाई टू बाहर ले लिया, यहां से वन बाई थ्री ले लिया, तो डेल्टा हमारे पास यहां क्या आ जाएगा, one by two into one by two और बाहर लिया तो थ्री भी बाहर लिया, और ये हमारे पास आई जे के के साथ क्या आ गया, minus one, one and zero, और यहां minus two, one and one आ गया। इसको हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। ये वन बाई ट्वेल्व है, ये आई वन माइनस जीरो आ जाएगा, माइनस जे Minus J minus one minus one minus zero आ जाएगा और प्लस के, प्लस के minus one minus one minus two plus two हो जाएगा। तो ये हम देखते हैं डेल्टा की जो वैल्यू हमारे पास आ रही है वो हम लोग वन बाई ट्वेल्व आ रहा है और ये जो वेक्टर आ रहा है इस पे मॉड लेना ही है, तो ये क्या आ जाएगा आई और plus J, I plus J और यहाँ पे के के साथ क्या था माइनस वन और प्लस टू, तो यहाँ प्लस के हो जाता है। अब डेल्टा मॉड निकालेंगे तो वन बाई ट्वेल्व और ये अंडर रूट थ्री हो गया। तो यहाँ पे सिक्स से मल्टीप्लाई सिक्स डेल्टा की वैल्यू क्या हो जाएगी रूट थ्री बाई टू, तो सिक्स डेल्टा का स्क्वायर चाहिए हमें, सिक्स डेल्टा का स्क्वायर, इसको स्क्वायर कर दें तो थ्री बाई फोर आ गया, जो कि पॉइंट सेवन फाइव, यही हमारा आंसर है। ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है जो कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन था। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया, क्वेश्चन नंबर थर्टीन था, थर्टीन का आंसर पॉइंट सेवन फाइव आ रहा है, ठीक है। तो ये हमने देखा कि ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन डिस्कस हो गया। अभी हमें क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे चलना है। So let us move to the question number fourteen. Question number fourteen, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या दिया हुआ है, कह रहे हैं ए एंड बी, ये ए है ये बी है, A and B be the two vectors, consider a vector C alpha A plus beta B. इसका मतलब क्या है, सी जो है ए और बी के प्लेन में ही है, ए और बी के प्लेन में ही सी है। If the projection of C on the vector A plus B is three root two, projection of C on the vector A plus B, तो ये अगर सी ए बी के प्लेन में है तो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये सी, यहां देखिए यहां डॉट लिया जाए तो सी डॉट सी और माइनस ए क्रॉस बी और dot C, because these two are coplanar, तो सी ए बी के प्लेन में तो ये वैल्यू जीरो आ जाएगी। हमें जो फाइंड करना है, जो आंसर होगा वो हमारा सी के मॉड का स्क्वायर हो जाएगा, because A B C तीन वेक्टर कोप्लेनर हैं अगर, तो उनका बॉक्स है ये, तो बॉक्स क्या हो जाएगा, ए बी सी का बॉक्स ये जीरो हो जाएगा। तो हमें जो आंसर फाइंड करना है वो बेसिकली हमें सी के मॉड का स्क्वायर फाइंड करना है।
ये हमें फाइंड करना है। ये ध्यान देने वाली बात क्या है ये, और उसकी मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है, तो मिनिमम वैल्यू चलो हम लोग फाइंड कर लेंगे। पहले अभी जो दिया हुआ है क्या, ए बी दिया हुआ है, be the two vector, consider a vector C if the projection of C on this A B, A plus B, तो ए प्लस बी पे प्रोजेक्शन सी का दिया हुआ है थ्री रूट टू, तो ए प्लस बी हम लोग निकालते हैं, ए प्लस बी का आ, सी का ए प्लस बी पे प्रोजेक्शन, तो ए प्लस बी हम लोग निकाल लेते हैं, तो ए प्लस बी, ए और बी दोनों ऐड कर देते हैं, तो थ्री आई और यहां पे कितना हो जाएगा थ्री जे और यहां पे हो जाएगा के जीरो। ये हमारा ए प्लस बी है। सी का ए प्लस बी पे प्रोजेक्शन हम लोग देख रहे हैं कि वो दिया हुआ है थ्री रूट टू, तो projection of projection of C on A plus B ये क्या होगा, C dot A plus B divided by A plus B mod mod, ये हमारा प्रोजेक्शन होगा। तो सी का ए के ए बी के साथ डॉट ले लेते हैं, ए बी के साथ ए प्लस बी हम लोग फाइंड कर चुके हैं थ्री है, उसके साथ डॉट ले लेते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, <clears throat> सी का डॉट मतलब alpha A plus beta B dot three I plus three J, और इसका मॉड <clears throat> इसका मॉड हमारे पास क्या हो जाएगा थ्री रूट टू, ये भी दिया हुआ है थ्री रूट टू। <clears throat> तो यहां से हम लोग देखते हैं <clears throat> इसके साथ डॉट ले लेते हैं, तो ये कितना हो जाएगा आई का आई के साथ, ध्यान देना है यहाँ ए और बी रख देना चाहिए हमें, तो ए और बी भी रख देते हैं, तो ए रखेंगे तो अल्फा ए, तो टू ए रखने के बाद क्या आ जाएगा ये alpha two alpha A two alpha, यहां ए की value two I plus J minus K रख देंगे और ये कैलकुलेट करते हैं, तो यहां से बेसिकली हमारे पास जो आता है वो नाइन अल्फा प्लस बीटा आ जाता है। इन दोनों को डॉट लेने पे नाइन अल्फा प्लस बीटा आ जाता है, सारा ए और बी की वैल्यू रखने के बाद यहाँ नाइन रूट टू आ जाएगा, तो यहां से नाइन से नाइन कट जाएगा, तो अल्फा प्लस बीटा हम लोग देख लेते हैं कि अल्फा प्लस बीटा यहाँ पे हमारे पास आ रहा है, ये टू आ रहा है। सो अल्फा प्लस बीटा यहां ध्यान देना है root two into root two भी हुआ है, ये root two root two multiply हुआ, तो ये अल्फा प्लस बीटा हमारे पास आ जाएगा टू, ये आ जाएगा, ये अल्फा प्लस बीटा टू आ जाएगा। अब ये हमें अल्फा प्लस बीटा को कहां रख देना है, हमें अल्फा प्लस बीटा को यहां रख देना है, अल्फा प्लस बीटा इसको एक रिलेशन में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो हमारे पास जो सी आ रहा है, सी आ रहा है यहां पे बीटा की वैल्यू अगर रख दिया जाए टू माइनस अल्फा, तो ये अल्फा ए हो गया प्लस टू माइनस अल्फा ये बी हो गया, ये बी हो गया। अब हमें सी के मॉड का स्क्वायर फाइंड करना है, तो सी के मॉड का स्क्वायर हमें फाइंड कर लेना है, तो हम लोग ये फाइंड कर लेते हैं। तो इसके लिए हम लोग चलते हैं अगले पेज पे। तो यहां देखने वाली बात क्या है, सी के मॉड का स्क्वायर क्या होगा, ये तो हमने कैलकुलेशन कर लिया है। अब सी के मॉड का स्क्वायर हम लोग देखते हैं। तो सी के मॉड का स्क्वायर, सी हमारे पास आया क्या है, ये आया है, जिसमें ए और बी हम लोग चाहें तो पुट कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग बाद में पुट कर लेंगे। तो ए और बी की वैल्यू अगर हम पुट करें इसमें, चलिए ए और बी की वैल्यू पुट कर लेते हैं। तो अल्फा ए की वैल्यू क्या है हमारे पास, ए और बी की वैल्यू पुट कर देते हैं, तो ये two i plus j minus k, और वहां पे क्या है two time two minus alpha, और बी की भी वैल्यू पुट कर देते हैं, तो बी की value i plus two j plus k ये आया। अब ये कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आ जाएगा टू प्लस अल्फा आई और plus four minus alpha j plus two minus two alpha k हो जाएगा। ठीक है, अब हमें इसका मॉड का स्क्वायर ले लेना, तो मॉड सी का स्क्वायर मतलब इसी का स्क्वायर कर देना है। तो मॉड सी लेना है, उसके बाद स्क्वायर करेंगे तो टू प्लस अल्फा का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस फोर माइनस अल्फा का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस टू माइनस टू अल्फा का स्क्वायर हो जाएगा। और ये जो वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद आ रही है, ये आ रही है हमारे पास सिक्स अल्फा माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस थ्री आ रही है। तो इन्होंने कहा है क्या, क्वेश्चन में कहा है कि मिनिमम वैल्यू फाइंड करना है। किसकी मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है, इसकी मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है हमें। तो मिनिमम वैल्यू हमें किसकी फाइंड करनी है, ये mod C, C minus A cross B का डॉट, जो कि डॉट में ये पार्ट तो जीरो हो गया था, तो हमें इसी की मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है। मतलब यहां हमें मिनिमम वैल्यू फाइंड करना है। तो इसकी मिनिमम वैल्यू के लिए हम क्या करेंगे, यहां से देखिए ये पूरा करेंगे, परफेक्ट स्क्वायर अल्फा में बनाएंगे, ये बन जाएगा। अब इसकी मिनिमम वैल्यू कब अटेन होगी, जब ये जीरो होगा, होल स्क्वायर नंबर जीरो कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स इंटू थ्री, ये आ जाएगा एटीन, ये हमारा आंसर है। ठीक है, तो minimum value of the C mod is 18 if alpha equal to 1। Alpha 1 हो जाएगा तो 1 माइनस 1 0 हो जाएगा और यहां से हमारे पास ये आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने ये आंसर फाइंड किया। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है ये हम लोग देखते हैं। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 14 डिस्कस किया मैंने। अभी मैं क्वेश्चन नंबर 15 डिस्कस करने जा रहा हूं। तो क्वेश्चन नंबर 15 पे चलते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 15 क्या है? क्वेश्चन नंबर 15 में देखते हैं हम लोग, कह रहे हैं L one L two be the two straight line. ये एल वन और एल टू दिया हुआ है, ये एल वन एल टू दिया हुआ है। L one L two are the two straight line. Suppose the straight line this lies in the plane containing L one and L two. L one and L two के प्लेन में लाई कर रहा है L and passing through the point of intersection of L one and L two. L one और एल टू के इंटरसेक्शन पॉइंट से पास हो रहा है। If the L bisect the acute angle between L1 and L2, then which of the following statements are true? तो इसमें से क्या ट्रू होगा ये हमें फाइंड करना है। तो देखिए सबसे पहले तो L1 और L2 का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमें फाइंड करना पड़ेगा, जहां से प्लेन पास हो रहा है उस, suppose the line this lies in the plane containing L1 and L2 and passing through the same intersection point L1 and L2। तो ये L भी उसी पॉइंट से पास हो रहा है और वो प्लेन जो हमारा मिल रहा है उसको भी इसी से पास करवाना है। L bisect the acute angle between L1 and L2, then which of the following are the correct options. तो ये हमें करना है। तो हम लोग चलते हैं अगले पेज पे। तो L1 और L2 का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो L1 क्या दिया हुआ है, x minus one by one, y by minus one and z minus one divided by three. और L2 क्या दिया हुआ है, L2 दिया हुआ है x minus one divided by minus three is equal to y by minus one is equal to z minus one divided by one. ये L1 और L2 का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हम लोग फाइंड कर लेते हैं। और ये हमारा L है, ये L1 है, ये L2 है। ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन L1 और L2 के ही पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से L पास हो रहा है। तो यहां ध्यान देने वाली बात क्या है कि हमें इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड करना है। इसको हम लैम्डा 1 मान लेते हैं, इसको लैम्डा 2 मान लेते हैं। तो यहां से हम देखते हैं कि अगर इसको इसके साथ इक्वेट करें तो x की वैल्यू क्या मिल जाएगी, x की वैल्यू लैम्डा 1 प्लस 1 मिल रही है। Y की वैल्यू क्या मिल रही है, minus lambda 1 minus lambda 1। और z की वैल्यू क्या मिल रही है, 3 lambda 1 plus 1, 3 lambda 1 plus 1।
और यहां से हम लोग देखते हैं x क्या मिल रहा है, minus three lambda two plus one मिल रहा है, और माइनस लैम्डा टू यहां से मिल रहा है, और lambda two plus one, z की वैल्यू क्या मिल रही है, लैम्डा टू प्लस वन। तो हम देखते हैं कि L1 और L2 intersect कर रहे हैं, तो ये दोनों कोऑर्डिनेट सेम होने चाहिए। तो यहां से x coordinate lambda one plus one equal to minus three lambda two plus one कर दिया, और दूसरे से क्या मिल जाएगा, दूसरा जो y coordinate मिल रहा है, यहां ये y इसका कोऑर्डिनेट है, तो y coordinate, y coordinate दोनों का सेम कर देते हैं, तो minus lambda one equal to minus lambda two. यहां से क्लियरली दिख रहा है कि लैम्डा वन और लैम्डा टू इक्वल है, तो किसी एक में रख देते हैं, इसमें रख देते हैं लैम्डा टू की जगह लैम्डा वन, तो lambda one plus one is equal to minus three lambda one plus one हो जाएगा। वन से वन कट गया, और यहां से लैम्डा वन क्या मिल गया, जीरो, लैम्डा वन जीरो मिल गया। इसका मतलब ये लैम्डा वन यहां रख दो तो ये कितना हो जाएगा, one comma zero comma one. ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिल गया। ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है हमारा, ये क्या मिल गया, ये one comma zero comma one मिल रहा है। अब देखिए, अब क्वेश्चन में क्या करें कि suppose the line L which is passing through this, तो ये L, L पास कहां से कर रहा है, इसी पॉइंट से पास कर रहा है। L जो दिया हुआ है हमारे पास, वो क्या दिया हुआ है, x minus alpha by L equal to y minus one by m, this is equal to z minus gamma by minus two. ये पास कर रहा है कहां से, इस पॉइंट से पास कर रहा है। पास कहां से कर रहा है, ये वन जीरो वन से, तो ये इसको सेटिस्फाई करेगा। तो यहां पे हम रख दें one minus alpha by L is equal to minus one by m, y की वैल्यू जीरो रखने पे, और ये one minus gamma by minus two. ये इक्वेशन नंबर वन हमें जो यूज करना है क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, ठीक है। ये एक तो ये हो गया, दूसरे ये इसको बाइसेक्ट कर रहा है, ये इसको बाइसेक्ट कर रहा है। अब L1 के डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर था वो वन माइनस वन और थ्री था, और L2 के डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर था वो माइनस थ्री माइनस वन और वन था। तो जो L के डायरेक्शन में वेक्टर होगा, unit vector, vector, vector in direction of L, ये क्या हो जाएगा इसका और इसका यूनिट वेक्टर का, तो ये फॉर्मूला आपको पता है, ए का मॉड प्लस बाइसेक्टर का फॉर्मूला बी का मॉड, ये लगा देते हैं। तो इसका अगर हम लोग लेते हैं तो ये हो जाएगा कितना, दोनों का मॉड सेम है तो मॉड तो दोनों का सेम हो जाएगा, under root of three square plus one square plus one square eleven आ जाएगा। और यहां क्या हो जाएगा, दोनों का जोड़ दो तो इसका वन प्लस वन टू आई हो जाएगा यहां, और ये एक मिनट, यहां माइनस थ्री आई और यहां पे वन आई है तो माइनस टू आई होगा, माइनस टू आई और माइनस टू जे और यहां प्लस टू के हो जाएगा। तो ये हम लोग देखते हैं माइनस टू अगर हम कॉमन ले लें, minus two by under root eleven, तो ये कितना हो जाएगा आई प्लस जे माइनस के। ये इसका डायरेक्शन रेशियो है एल का, लेकिन एल का डायरेक्शन रेशियो हमारे पास दिया हुआ है एल एम और माइनस टू, तो इसका मतलब ये दोनों पैरेलल होंगे। तो vector one comma one comma minus one and L comma M comma minus two are parallel, ये दोनों पैरेलल हैं। तो यहां से दिख रहा है कि L by one equal to M by one equal to, यहां कुछ देख लेते हैं एक बार फिर से, इसके वेक्टर निकालते हैं तो इसको वेक्टर दोनों का मॉड यहां ज्वाइन करते हैं, तो ये वन और माइनस वन, तो यहां से क्या आ रहा है, यहां माइनस टू आ रहा है, थोड़ा सा यहां पे मिस्टेक है, तो यहां पे माइनस टू आ रहा है, तो माइनस टू आ रहा है यहाँ पे, तो माइनस टू आ रहा है, यहाँ फोर आ रहा है, ठीक है, क्योंकि थ्री और ये वन, ये फोर आ रहा था, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू, तो यहाँ पे minus two by minus two हो गया, ये वैल्यू वन आ गया, यहां से L equal to M equal to one आ गया। तो इस तरीके से हम देखते हैं, यहाँ छोटा सा एक मिस्टेक था, यहाँ थ्री है, यहाँ वन है, थ्री वन फोर, हमने यहाँ टू लिख दिया था, यहाँ फोर है, तो यहाँ पे हमारे पास टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये L और M हमें मिल गया। <clears throat> अब L और M यहां रख दो, सब कुछ मिल जाएगा। तो L M रख दो, one minus alpha is equal to, यहां ये माइनस माइनस प्लस भी कर सकते हैं, one equal to one minus gamma है, तो यहां से अल्फा की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, जीरो, और <clears throat> गामा की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, ये भी जीरो मिल जाएगी। तो ये एल एम एन सब कुछ मिल गया है, अब बस चेक करना है और हम लोग चेक कर लेते हैं।
तो देखिए अल्फा माइनस गामा, अब अल्फा कितना आया है? जीरो, गामा कितना आया है? अल्फा माइनस गामा। तो ये ऑप्शन हम लोग देखते हैं, अल्फा माइनस गामा ये हमारे पास थ्री आ रहा है जो कि सही है, और L plus M, L plus M, L और एम वन वन आ रहा है, ये वैल्यू टू आ रही है, ये भी सही है। तो ये दो ऑप्शन ए और बी सही हो गए। तो option A and option B these are correct, correct options. तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं जो ये क्वेश्चन है ये सॉल्व हुआ, जिसमें एक बार हम और चेक कर लेते हैं। अल्फा की वैल्यू माइनस वन आ रही है, ध्यान देना है यहाँ माइनस वन आ रहा है, यहाँ हमने इसको प्लस किया था तो वन माइनस गामा आया था, तो यहाँ माइनस वन आ रहा था, तो यहाँ अल्फा टू आ रहा है, अल्फा टू आ रहा है, गामा जीरो आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से ए और बी ऑप्शन आ गया। सो ये डिस्कस हो गया। ये हमारा क्वेश्चन नंबर, अ, फिफ्टीन था। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे चलते हैं। सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या दिया हुआ है, करें alpha beta gamma be the real numbers such that these और ये suppose point this is the mirror image of the point this with respect to the plane, ठीक है, then which of the following statement is true. यहां इस क्वेश्चन में ध्यान देना है कि एक प्लेन दिया हुआ है और इसका करें कि इसमें मिरर इमेज तो दिया हुआ है, suppose that the point this is the mirror image, तो ये three comma two comma minus one ये मिरर इमेज है किस पॉइंट का, इस पॉइंट का one comma zero comma minus one का, ये पॉइंट पी इसका मिरर इमेज है। अब अगर हम देखें इसका मिरर इमेज अगर है तो ये जो पॉइंट है और ये पॉइंट है, इसका मिड पॉइंट यहां प्लेन में लाई करेगा। तो हम इसको देखते हैं कि three plus one by two, two हो जाएगा, ये पॉइंट टू हो जाएगा और जीरो प्लस ये वन हो जाएगा और ये माइनस वन माइनस वन, तो यहां भी माइनस वन है, यहां भी माइनस वन है, तो minus one minus one minus one ही रहेगा। तो ये पॉइंट हमारा हम देखते हैं कि यहां पे टू वन माइनस वन ये प्लेन पे लाई करेगा और इस प्लेन की इक्वेशन ही हम लोग फाइंड कर सकते हैं। कैसे फाइंड कर सकते हैं? हम लोग कोई भी एक VECTOR फाइंड कर लें तो पी आई नॉर्मल हो जाएगा इस प्लेन का। पी आई VECTOR क्या हो जाएगा? थ्री माइनस वन टू और टू माइनस जीरो टू और minus one comma minus one zero हो जाएगा। तो ये पी आई VECTOR है। तो प्लेन की इक्वेशन, इक्वेशन ऑफ प्लेन क्या हो जाएगा? इक्वेशन ऑफ प्लेन, यहां से हम देख रहे हैं कि इस प्लेन की इक्वेशन फाइंड कर सकते हैं। पॉइंट दिया हुआ है इस प्लेन में और प्लेन का नॉर्मल ये है, तो two into x minus two और plus one into x minus two, y minus two plus z into minus one into z minus zero, ये प्लेन की इक्वेशन आ जाएगा। और इस प्लेन की इक्वेशन को देखते हैं तो टू एक्स आ गया और प्लस वाई आ गया माइनस जेड आ गया, और यहां से हम देख रहे हैं कि माइनस फोर आ गया और यहां से माइनस टू आ गया, इक्वल टू जीरो है। तो यहां से two x plus y minus z equal to six आ गया। ये प्लेन की इक्वेशन आ गई। अब इस प्लेन की इक्वेशन से हमें सारे ऑप्शंस चेक कर लेना है। तो यहां से एक बार हम चेक कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एक मिनट, यहां एक छोटी सी गलती है। यहां P I normal two two, normal two two, ये पॉइंट हमने ले लिया, उधर पॉइंट की जगह ये ले लिया। ये एक मिनट, इसको यहां पे थोड़ी सी गलती हो गई है। गलती कहां हुई है एक बार फिर से डिस्कस करते हैं इसको हम। यहां दिया हुआ है ये एक प्लेन, प्लेन की इक्वेशन फाइंड करनी है और मिरर इमेज आई दिया हुआ है, आई दिया हुआ है हमारे पास क्या, three comma two comma minus one, और ये पॉइंट ए दिया हुआ है one comma zero comma minus one. इस पॉइंट की इमेज यहां दिया हुआ है और ये प्लेन की इक्वेशन हमें फाइंड करनी है। तो हमें पता है इन दोनों का जो मिड पॉइंट होगा, ये मिड पॉइंट होगा वो क्या होगा, ये two, two plus zero by two one हो जाएगा, minus one minus one minus one हो जाएगा। ये मिड पॉइंट दिया हुआ है जो प्लेन में लाई करेगा और उस प्लेन का नॉर्मल ये ए आई, ए आई इसका नॉर्मल हो जाएगा प्लेन का, जो हम लोग फाइंड कर सकते हैं three minus one two, two minus zero two और minus one minus one zero. तो ये नॉर्मल है और ये पॉइंट है। तो इक्वेशन ऑफ प्लेन का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, वो लगा देते हैं। तो N one two into X minus X one, X one two है, plus two into Y minus Y one one है, plus zero into Z minus Z one, Z one कितना है, प्लस वन है। ये हमारे प्लेन की इक्वेशन हो जाएगी। तो यहां से हमें दिख रहा है two x plus two y minus four हो गया, ये माइनस टू हो गया, इक्वल टू जीरो। तो यहां से हम टू से डिवाइड भी कर सकते हैं, तो x plus y equal to कितना हो गया, ये माइनस सिक्स उधर जाके सिक्स हो गया, टू से डिवाइड होके थ्री हो गया। ये प्लेन की इक्वेशन आ गई। अगर हम इसको इससे कंपेयर कर दें तो अल्फा हमारे पास वन है, बीटा भी वन है और गामा जीरो है और डेल्टा, डेल्टा हमारे पास थ्री आ गया। ये सारा कुछ मिल गया। अब हम लोग चेक कर लेते हैं, अल्फा प्लस बीटा वन है क्या? Yes, one plus one. Delta minus gamma, delta three है, गामा जीरो है, डेल्टा में से गामा ये भी आ रहा है। Delta plus beta, delta plus beta, delta plus beta ये आ रहा है फोर, डेल्टा प्लस बीटा कितना आ गया, फोर आ गया। तो ये ऑप्शन भी सही है, तो इसको भी हम लोग सही कर देते हैं। अब हम अल्फा प्लस बीटा, यहां पे एक मिस्टेक है, यहां प्लस होना चाहिए, ये हो रहा है, नहीं हो रहा है ये, तो चलिए इसको छोड़ देते हैं। तो ये तीन ऑप्शन सही है हमारे पास, ये तीन ऑप्शन हमारे आंसर है और चौथा ऑप्शन सही नहीं है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व कर दिया गया। Let us move to the next question. तो अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 17। देखिए क्वेश्चन नंबर 17 क्या है। क्वेश्चन नंबर 17 को अगर हम ध्यान से देखते हैं तो इसमें क्या-क्या दिया हुआ है। A and B be the two positive real numbers such that PQ is this one and PS is this one are the adjacent sides of a parallelogram. U and V be the projection of W along PQ and PS respectively, और ये रिलेशन दिया हुआ है। तो हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं, ये क्वेश्चन नंबर 17। तो चलते हैं अगले पेज पे।
देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, पढ़ते हुए A B are the positive real number, P Q दिया हुआ है, तो हम लोग देखते हैं पी क्यू दिया हुआ है, पी क्यू, पी क्यू दिया हुआ है A plus A I plus B J, ये दिया हुआ है, और पी एस दिया हुआ है A I minus B J दिया हुआ है, ठीक है। Adjacent sides of a parallelogram, अब पैरेललोग्राम एक है, ये कह रहे हैं कि P S, P Q and S, P Q S R इसको ले लेते हैं। तो ये adjacent side A I plus B J दिया हुआ है और ये दिया हुआ है A I minus B J दिया हुआ है, ये दिया हुआ है। Are adjacent side of a parallelogram, if U and V be the projection of, U क्या है, U is the projection of W along PQ, तो W projection vectors, projection vectors, देखिए प्रोजेक्शन वेक्टर का मतलब क्या है, U V dot PQ by PQ magnitude, और क्योंकि ये प्रोजेक्शन वेक्टर का है, ये लेंथ हो गई, और यहां PQ by PQ mod हो जाएगा, ये प्रोजेक्शन वेक्टर u हो गया। अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो ये कैलकुलेट करने पे क्या आ रहा है ये हम लोग देखते हैं। तो W को, W हमारे पास दिया हुआ है, W क्या दिया हुआ है ये हम लोग लिख लेते हैं। W दिया हुआ है I plus J, I plus J का इसके साथ PQ के साथ अगर प्रोजेक्शन लिया जाए तो ये A plus B divided by PQ का मॉड, PQ का मॉड का स्क्वायर, तो ये A square plus B square हो जाएगा, इंटू PQ, PQ क्या है A I plus B J. ये हमारे पास ये U vector projection vector मिल गया। तो प्रोजेक्शन वेक्टर W का इसके अलोंग लिया गया है, ये आ गया, ठीक है। और इसको कैलकुलेट करने पे हमारे पास क्या आ रहा है हम लोग ये भी देख लेते हैं। अब देखिए ये आ गया हमारे पास, ठीक है। अब हमारे पास W V भी आ जाएगा, सिमिलरली V क्या आ जाएगा, A minus B divided by एकदम similarly A square plus B square. इसका अंडर रूट लगा हुआ है यहां, यहां भी अंडर रूट लगा हुआ है। बेसिकली जब हमने इसका अंडर रूट, इसका अंडर रूट लिया तो ये आ गया था क्या अपने पास, A plus B into A I plus B J divided by A square plus B square, ये आ गया था। यहां भी सिमिलरली वही चीज, ये आ जाएगा P S divided by P S का मैग्नीट्यूड। तो ये जब कैलकुलेट करेंगे तो ये ए माइनस बी हो जाएगा और यहां A I minus B J divided by A square plus B square. अब अगर हम u का मॉड ले लें, यहां से u का मॉड कैलकुलेट करें तो वो u का मॉड क्या आता है हमारे पास, a plus B divided by under root of A square plus B square. और v का मॉड निकालेंगे a minus B divided by A square plus B square, ये आ जाएगा। ठीक है, ये इस तरीके से हमारे पास ये u का मॉड और v का मॉड आ गया। अब इसके बाद इन्होंने क्या दिया हुआ है इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में दिया है कि हमारे पास u का जो मॉड है और v का जो मॉड है, इसका सम जो आ रहा है वो करें w के मॉड के इक्वल आ रहा है। तो यहां पे ये वैल्यूज रख देते हैं, तो ये a plus B और a minus B divided by under root A square plus B square, ये w का मॉड, इसका मॉड क्या है, अंडर रूट टू आ रहा है, b से b cut गया और यहां two A divided by under root A square plus B square equal to two आ गया, अंडर रूट टू आ गया। स्क्वायर कर दें अगर हम लोग तो यहां से क्या हो जाएगा, four A square equal to two A square plus two B square, two A square two square यहां से कट गया, यहां से ए इक्वल टू बी आ गया, ए और बी पॉजिटिव नंबर है तो ए इक्वल टू बी आ गया, ये दिया हुआ है। ठीक है, और एक और चीज दिया हुआ है, इनका एरिया, इसका एरिया, एरिया अगर हम इसका निकालते हैं तो इसका एरिया क्या होगा, area of P Q R S निकाल लेते हैं, पी क्यू और पी एस वेक्टर का क्रॉस ले लेना है हमें, आई जे के, तो ये क्या हो जाएगा, A B zero A minus B zero, ये कैलकुलेट करें बहुत आसानी से निकल जाएगा। तो आई ये minus A B minus A B और दूसरा वाला जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो ये भी जीरो, तो एरिया डेल्टा कितना आ जाएगा हमारे पास, Two A B, two A B ये दिया हुआ है हमारे पास एट, करें एरिया इसका दिया हुआ है एट, तो यहां से ए बी की वैल्यू कितनी आ गई, ए बी की वैल्यू आ गई फोर, और ए और बी इक्वल है तो इसका मतलब ए और बी और फोर इसका प्रोडक्ट है, तो ए बी दोनों टू टू हो जाएंगे, तो ए और बी दोनों टू हो जाएंगे। तो अब हमारे पास जो ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ऑप्शन, पहला ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, ए प्लस बी, ये टू प्लस टू फोर आ रहा है, यस ये पहला सही है। ए माइनस बी टू नहीं आ रहा है। Length of the diagonal of, length of the diagonal of P R, इस पी आर के डायगोनल की लेंथ चाहिए, तो हम देखते हैं कि ये दोनों वेक्टर ऐड हो जाएंगे, A I minus B J, ये दोनों ऐड करेंगे तो ये वेक्टर हमारे पास क्या हो जाएगा, बी आई टू ए आई हो जाएगा। Length of diagonal B option में लेंथ ऑफ पी आर कितना हो जाएगा, ये टू ए हो जाएगा, जो कि टू इंटू टू ये फोर आ गया, तो ये ऑप्शन भी सही है जो दिया हुआ है। अब करें omega is an angle bisector of P Q and P S, omega is the angle bisector of P Q and P S, तो पी क्यू और पी एस का एंगल बाइसेक्टर है, इसको अगर हम लोग चेक करना चाहें तो क्या करेंगे, तो एंगल बाइसेक्टर पी आर कह रहे हैं omega is the, omega is the angle bisector of P Q and P R, तो पी क्यू और P R, P Q and P S का एंगल बाइसेक्टर अगर निकाला जाए तो हम क्या करेंगे, इनके मैग्नीट्यूड, तो ए दोनों को ऐड करेंगे, दोनों को मैग्नीट्यूड से डिवाइड करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, two A I divided by under root of A square plus B square. तो ये जो है हमारे पास करेक्ट नहीं आ रहा है, तो ये ऑप्शन हमारा कौन सा है, सेवनटीन, सेवनटीन का ओनली ए और सी ही आ रहा है, ए और सी ही आ रहा है, ए ये हाँ हमारे पास ये सी था, सॉरी ये सी है, तो ए और सी ही आ रहा है, यही दो ऑप्शन आ रहे हैं, तो ये ऑप्शन सही नहीं आ रहा है क्योंकि ये इसकी वैल्यू हमारे पास आई प्लस जे नहीं आएगी, इसमें जे का टर्म ही नहीं है, तो इसलिए ये गलत हो गया। तो हमारे पास only A and C options are correct. ये इस तरीके से ये क्वेश्चन डिस्कस हो गया। अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, अगले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, तो क्वेश्चन नंबर 18 क्या है, देखिए, in a triangle P Q R let A is Q R, B is R P and C. A B का मैग्नीट्यूड दिया हुआ है और साथ में ये दिया हुआ है। तो हम लोग यहां पे देखिए इस रिलेशन को ही हमें यूज करना है, इस रिलेशन को ही हमें यूज करना है, तो इसी रिलेशन से ही हम लोग चलते हैं। तो क्योंकि देखिए यहां ट्रायंगल में सबसे पहले चीज तो नोट करने वाला पॉइंट क्या है कि हमारे पास ये पी क्यू आर, ये ए VECTOR क्या है, क्यू आर के डायरेक्शन में, ये ए है, और बी VECTOR क्या है, आर पी के डायरेक्शन में, यहां बी VECTOR है, और सी VECTOR क्या है, पी क्यू के डायरेक्शन में, सी VECTOR। तो यहां से क्लियरली है साइक्लिक ऑर्डर मेंटेन हो रहा है, तो A plus B plus C ये तीनों का सम जीरो होना चाहिए। ये सबसे पहला रिलेशन तो ये मिल गया। अब देखिए जो रिलेशन दिया हुआ है ये अगर हम लोग ध्यान से देखें तो A dot C minus B divided by C dot A minus B, ये दिया हुआ है magnitude A by magnitude A plus magnitude B, लेकिन ए और बी का मैग्नीट्यूड दिया हुआ है इसलिए हम लोग ये कैलकुलेट कर सकते हैं। ये हो गया थ्री बाई सेवन। अब ध्यान देना है हमें क्योंकि सी की जरूरत नहीं, हमें ए डॉट बी चाहिए। अगर हमें ये फाइंड करना है, ये है क्या, A magnitude square B magnitude square minus A dot B magnitude square, ये चाहिए अगर हमें, तो बस हमें ए डॉट बी चाहिए। ए डॉट बी निकालने के लिए हमें इसी रिलेशन को यूज करना है, इसका मतलब सी को एलिमिनेट करना है। तो सी की value minus A plus B रख दो यहां, तो यहां से ए डॉट सी की value minus A minus B, minus A minus B रख दिया, माइनस बी यहां भी है, divided by minus A plus B यहां रख दिया, डॉट ए माइनस बी आ गया, ये थ्री बाई सेवन है। <coughs> हम देख रहे हैं माइनस यहां से और यहां से कॉमन लेके कैंसिल कर सकते हैं, तो माइनस को हम यहां कैंसिल कर देते हैं। अब ये आया क्या, ए डॉट यहां ए प्लस टू बी है और नीचे क्या है, mod A square minus mod B square है, ये थ्री बाई सेवन है, ये थ्री बाई सेवन है। तो यहां से ए के डॉट से डिवाइड कर दे, मल्टीप्लाई कर दे, तो ए डॉट ए हो गया पहला, plus two A dot B हो गया। ए डॉट बी ही चाहिए हमें, यहां magnitude A square minus magnitude B square is equal to three by seven है। तो इसको हम टी मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, और मॉड ए, मॉड ए कितना दिया हुआ है थ्री, थ्री का square plus two into T divided by three का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर, ये थ्री बाई सेवन आ गया। बस कैलकुलेट कर लेते हैं, तो ये nine plus two T by Three plus four seven, three minus four minus one is equal to three by seven. यहां से सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, तो nine plus two t equal to कितना हो गया, माइनस थ्री। और यहां से हमारे पास टू टी की वैल्यू आ गई, minus three minus nine minus twelve हो गया। तो टी की वैल्यू जो कि ए डॉट बी की वैल्यू है वो कितनी आ गई, माइनस सिक्स आ गया, माइनस सिक्स आ गया, जिसको यहां पे पुट कर देते हैं। तो यहां देखिए मॉड ए स्क्वायर, थ्री के मॉड का स्क्वायर, फोर के मॉड का square, minus A dot B, A dot B कितना है, माइनस सिक्स का स्क्वायर, ये कितना हो गया one forty four minus thirty six, ये आ जाएगा वन जीरो एट। ये हमारा आंसर है। इस तरीके से ये क्वेश्चन भी डिस्कस हो गया। होप ये आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।